हेलो दोस्तों, जय श्री राम, गुड मॉर्निंग। माँ सरस्वती का नाम लेके आज हम trigonometry की पहली क्लास शुरू करेंगे। आप सब लोग पढ़ने के लिए तैयार हैं, आप सब लोगों का बहुत बहुत स्वागत है, आभार है और धन्यवाद आप लोग मुझे दीजिएगा कि मैं पढ़ाऊंगा। ठीक, देखिए trigonometry की हम आपको दो क्लास देंगे। ये पहली क्लास बेसिक है और कल जो है एडवांस लेवल के क्वेश्चंस होंगे, ठीक है ना। और एक इंपॉर्टेंट चीज, एक नई चीज मैं आप लोगों के लिए करूंगा कि trigonometry के अगर आप प्रीवियस क्वेश्चन सॉल्व करेंगे पिछले चार साल के हर एक एग्जाम के, तो हजार से ज्यादा क्वेश्चंस हो जाएंगे। तो मैंने उनमें से क्वेश्चंस को फिल्टर कर लिया, एक सौ सवाल की फाइल बनाई है। मैं ये मैं हर चैप्टर के साथ करूंगा। वो सौ सवाल की फाइल मैं आपको Telegram Channel पे डलवा दूंगा, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, आप वहां से उस फाइल को डाउनलोड करिए, आप उसको सॉल्व करिए तो आपको हजार क्वेश्चन सॉल्व करने के इक्वल ही फायदा होगा, ठीक है। एक तरीके से आपके पास इस एक महीने के दरमियान में आपके पास एक मिनी बुक तैयार हो जाएगी हर एक चैप्टर की, जिसमें उसके अस्सी सौ अस्सी सौ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे, जिससे आपका पूरा थोरो रिवीजन हो जाएगा कम सवाल की प्रैक्टिस करके ही, ठीक है भाई। इसमें दोस्त हम जो है कंसेप्ट भी आपको साथ साथ बताएंगे स्लाइड की फॉर्म में, बहुत ज्यादा डिटेल में तो हम उस पर नहीं घुसेंगे, क्योंकि हम जब कैरियल एप्लीकेशन पे पढ़ाते हैं तो चालीस क्लास होती हैं, ठीक है ना। नौवीं क्लास में जब trigonometry पढ़ाते हैं तो एक साल लगती है। आज हमको ये पांच छह घंटे में निपटाना, तो स्पीड थोड़ी सी फास्ट होगी, आपको थोड़ा बहुत आना चाहिए, बिल्कुल बेसिक से पढ़ाएंगे। जिन जिनको तब भी नहीं समझ में आया तो उनके लिए एक था बेसिक फिल्म हम रिलीज करने वाले हैं, उनमें उनको विलन का रोल दिया जाएगा, ठीक। आप लोग पढ़ने के लिए तैयार हैं, सब लोग ऊर्जावान हैं, कॉपी पेन लेके बैठिए, एक प्रैक्टिस सेशन है मेरे दोस्त, ठीक है। और कंसेप्ट भी इसमें आपको साथ साथ बताएगा। सारे भाई बहनों को जो भी किसी भी ssc के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो cgl हो, chsl हो, cpo हो, सीडीएस हो, आपका MTS हो, सिलेक्शन पोस्ट हो, हर एक स्टूडेंट इस सेशन को अटेंड करेगा। चार घंटे में चालीस घंटे का सीख के आप जाओगे, ऐसा मेरा वादा है, ठीक। शुरू करें मेरे दोस्त। मैंने एक फर्जी सारे भी लिखे, इधर देखिएगा, कंसेप्ट भी होंगे, क्वेश्चंस भी होंगे, आप भी होंगे, हम भी होंगे, जाएंगे काम मरेंगे थोड़ा ना अभी। अगर मेहनत में जान होगी तो आप एक दिन इंस्पेक्टर सिलेक्ट भी होंगे। ये लाइन मैंने इसलिए लिखी है क्योंकि कल ही दो, 2020 का जब रिजल्ट आया तो सैकड़ों स्टूडेंट सिलेक्ट हुए। मैंने अपनी टीम को, जो मेरे सोशल मीडिया पे मैसेज आते हैं कि मैं फॉरवर्ड करता गया, वो उनकी एक फाइल, उनका एक डाटा कलेक्ट करते गए। हालांकि अभी भी कुछ भी कंपाइल नहीं हुआ, दस परसेंट बच्चों का ही डाटा हमारे पास आया है। ये प्रोसेस दस पंद्रह दिन तक लगातार चलता रहेगा। तो अगर आप मेहनत करेंगे तो जैसे कल सात हजार स्टूडेंट खुश थे अपने परिवार के साथ, है ना, अपने सर्कल में, वैसे ही एक दिन आपका भी आएगा अगर आप मेहनत करो, लास्ट के एक महीने ढंग से पढ़ लो, ठीक। ये बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो कैरविल प्लेटफॉर्म से पढ़ पढ़कर सिलेक्ट हुए हैं। एक्चुअली टीचर का जो रोल होता है वो बहुत मिनिमल सा होता है। हमारा काम है गाइडेंस करना, पेपर तो आपको ही सॉल्व करना है, पढ़ना आपको, ये कंसेप्ट आपको ध्यान रखनी है, प्रैक्टिस आपको ही करनी है। केवल 15 से 20 परसेंट ही टीचर का रोल है, बाकी उसके माँ बाप और उसके दोस्त का 10 परसेंट रोल है। 60-70 परसेंट मेहनत खुद स्टूडेंट की है। स्टूडेंट की प्रैक्टिस के बिना, स्टूडेंट की मेहनत के बिना कुछ भी संभव नहीं है। ये ए I R rank one है सुचिता पारेख जी, ठीक, ये अभी बेंगलोर में इन्होंने ज्वाइन किया है, ठीक है भाई, IT में, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में। तो इनको मैं आ, कुछ स्टूडेंट कह रहे थे सर इंटरव्यू के लिए बुलाइए टॉपर्स को, तो इस बार हम थोड़ा सा अलग करेंगे, एक एक स्टूडेंट को नहीं बुलाएंगे, हम कर, उसको सोचेंगे कि 10-12 स्टूडेंट को बल्क में बुलाया जाए, है ना, कि 10 एग्जामिनर बुला लिए, 10 इनकम टैक्स बुला लिए, 10 एमईए वाले बुला लिए, तो इस तरीके से बल्क में, जिससे कि हमारा भी समय कम लगे और ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट की गाइडेंस भी आपको मिल पाए, ठीक है ना। कोशिश करेंगे कि वीकेंड पे किया जाए, क्योंकि अभी तो दिन भर हम एप्लीकेशन पर आपके साथ बिजी रहेंगे, ठीक। पढ़ने के लिए तैयार है, लिस्ट बहुत लंबी है और ये लिस्ट आती रहेगी महीने भर तक, चिंता ना करो आप, हैं इतनी सारी स्लाइड है ये। तो मैं सवाल आपके सामने फेंकने जा रहा हूं दोस्त, क्या आप पढ़ने के लिए तैयार हैं? ठीक है भाई। Trigonometry quick concept and formula है ना, क्विक कंसेप्ट हम यहां पे देखेंगे दोस्त, जल्दी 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 रिवाइज करेंगे। सबसे पहले trigonometry आप जानते हैं एक ही एंगल के अराउंड घूमती है, राइट एंगल ट्रायंगल, ठीक है भाई। राइट एंगल में 90 डिग्री के सामने हाइपोटेनस सबसे बड़ी भुजा होती है, ये एक्यूट एंगल है, बाकी दोनों एंगल 90 डिग्री से छोटे होंगे। सपोज मैं इस एंगल के लिए बात कर रहा हूं तो इस एंगल के सामने वाली साइड हमेशा परपेंडिकुलर होगी और ये बेस होगी। तो राइट एंगल ट्रायंगल में सबसे फेमस क्या है? पाइथागोरस थ्योरम, हाइपोटेनस का स्क्वायर बराबर P square plus B square. यहां से आप पी और बी की वैल्यू भी निकाल सकते हैं। आपको दिखाई दे रहा है ना ये, ठीक है दोस्त। तो कर्ण, लंब और आधार। कुछ बच्चे कंफ्यूज होते हैं सर परपेंडिकुलर खड़ा वाला है, बेस लेटा वाला है, ऐसा नहीं है दोस्तों, ये कोई <laughs> ऐसा नहीं कि जो खड़ा है वो लंब हो गया और जो लेटा है वो बेस हो गया। जिस एंगल के बारे में बात करें, अगर हम इस एंगल थीटा के बारे में बात करें तो इसके सामने वाली साइड परपेंडिकुलर है, बेस है। लेकिन अगर मैं इस एंगल के बारे में बात करूंगा ये 90 माइनस थीटा होगा, तो इस एंगल के लिए ये वाली साइड परपेंडिकुलर होगी और ये बेस होगी। छोटी सी बात है, आपको ध्यान रखना है। आगे चलेंगे दोस्त। अब देखिए, अगर आप हर एक सवाल में पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे तो आपकी कैलकुलेशन बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी, ठीक है, इससे तो आपका काम बनेगा नहीं। तो आपको कैलकुलेशन को कम करना है तो उसके लिए आपको याद करने होंगे ट्रिपलेट। ट्रिपलेट कुछ संख्याओं का पॉजिटिव इंटीजर का एक ऐसा सेट है जो पाइथागोरस थ्योरम को सेटिस्फाई करता है। मतलब ऐसी कुछ वैल्यू जो पाइथागोरस थ्योरम को सेटिस्फाई करती है हम उनको ट्रिपलेट कहते हैं, ठीक है ना। जैसे कि एग्जांपल के लिए ये बेसिक पाइथागोरन ट्रिपलेट आपके सामने लिखे हैं, तीन चार पांच, पांच बारह तेरह। अगर किसी बच्चे को याद नहीं है तो जल्दी से इनको उतार लो पांच एक्स की स्पीड में, सात चौबीस पच्चीस आठ पंद्रह सत्रह। देखिए आपको केवल दो डिजिट तक के ट्रिपलेट याद करने, तीन डिजिट्स के तीन अंकों वाले ट्रिपलेट आपको याद नहीं करने, क्योंकि ssc का उनसे कोई लेना देना नहीं है।
आजकल बड़े बड़े ट्रिपलेट पूछे जाने लगे, जैसे ये लास्ट के काफी फेमस हो रहे हैं छत्तीस सतहत्तर पिचासी, क्योंकि ये तो हर एक बच्चा जानता है। उनतालीस अस्सी नवासी, अड़तालीस पचपन तिहत्तर और पैंसठ बहत्तर संतानवे। ये अट्ठाईस पैंतालीस तिरपन तो इतना ज्यादा आ चुका है हर एक ssc के एग्जाम में, क्या ही बताएं। और ये तैंतीस छप्पन पैंसठ, तो ये जो लास्ट के पांच छह ट्रिपलेट है ये नए अभी ब्रांडेड निकले हैं, आप इनको ध्यान से याद करिएगा। बीस निन्यानवे एक सौ एक ये भी अब यूज हो रहा है। उसके बाद ट्रिपलेट्स और भी हैं लेकिन तीन डिजिट्स वाले हैं, वो आपको नहीं याद करने हैं, ठीक है भाई। तेरह चौरासी पिचासी होगा बिल्कुल यार। अरे यार आपको तो याद है, मैं तो तुमको ऐसी समझ रहा था, कहां से याद करा। <laughs> तेरह चौरासी पिचासी, ठीक है दोस्तों, चलेगा। मेरे प्यारे भाई यहां पे ध्यान से समझिएगा, जैसे A square minus B square two A B और A square plus B square एक पाइथागोरन ट्रिपलेट है। यहां ए की जो वैल्यू है मेरे दोस्तों बी से बड़ी है। अभी अगर आपका B square minus A square two A B और A square plus B square लिखा होगा तो भी वो पाइथागोरन ट्रिपलेट होगा, लेकिन उस केस में बी की वैल्यू ए से बड़ी होगी। तो ये पाइथा इस इस रूप में कोई भी संख्या लिखी हुई है, कोई भी डाटा लिखा हुआ है, तो हमेशा वो पाइथागोरस थ्योरम को सेटिस्फाई करेगा, एक ट्रिपलेट होगा। कभी कभी एग्जामिनर क्या करता है, जैसे ऐसे लिख देगा, ए की जगह तीन एक्स लिख देगा मेरे दोस्तों। जैसे मैं आपसे पूछ लूं कि एक राइट एंगल ट्राइंगल है, दिखाई दे रहा है आपको, एक राइट एंगल ट्राइंगल है भाई, इसकी जो साइड है ये है नौ एक्स स्क्वायर माइनस चार ये, और ये साइड है मेरे दोस्तों बारह एक्स। तो मैं आपसे जानना चाहता हूं कि बताओ ये हाइपोटेनस कितना होगा, बताइए जल्दी से। तो ये A square minus B square two A B और A square plus B square Pythagorean triplet बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है भाई, ये ध्यान रखना है आपको। अब ये आ गया, आपको तो पता ही नहीं, आप बैठोगे पाइथागोरस थ्योरम लगाने, इतना समय नहीं है इंसान के पास। अगर आप ध्यान से देखो तो कुछ नहीं है, यही चीज है, बस ए की जगह तीन एक्स लिख दिया है, बी की जगह दो, ए की जगह तीन एक्स लिख दोगे नौ एक्स माइनस चार, नौ एक्स स्क्वायर माइनस चार, और बी की जगह दो लिख दोगे, यही आएगा। तो या, यानी कि हाइपोटेनस कितना बन जाएगा, नौ एक्स स्क्वायर प्लस फोर, ये हाइपोटेनस बन जाएगा। तो ऐसे ऐसे रंग बिरंगे ट्रिपलेट आजकल पूछे जाते हैं, ठीक है दोस्त, समझ में आया? आगे चले मेरे दोस्त। Now suppose ये एक एक्यूट एंगल थीटा है, आप जानते हैं साइन कॉस टेन का नाम तो कम से कम आपने सुना ही होगा, ठीक है भाई। ये क्या है, ये ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो अनुपात है। किसी राइट एंगल ट्रायंगल में तीन साइड होती हैं, इन तीन साइडों में अगर आप दो दो का रेशियो बनाओगे तो उनको हमने नाम दे दिया, ठीक है ना, अंग्रेजी में साइन थीटा लंब बटे कर्ण, साइन का उल्टा कॉसेक, कॉस का उल्टा सेक और टेन का उल्टा कॉट। ये सभी बातें जानते हैं आप लोग, मुझे बताने की जरूरत नहीं है। मोस्ट इंपॉर्टेंट ये है कि साइन और कॉसेक एक दूसरे के उल्टे होते हैं। Cos theta into sec theta one होता है, tan theta into cot theta one होता है, ठीक है ना। टेन और कॉट एक दूसरे के उल्टे होते हैं।
Now tan theta को आप लिख सकते हो साइन बटे कॉस, लेकिन ये तो बात आप जानते हो, इससे आगे भी आपको समझना है। साइन बटे कॉस, अगर मैं कॉस को ऊपर ले जाऊं तो कॉस का मतलब है सेक थीटा, और साइन को मैं नीचे ले आऊं तो आप लिख सकते हो कॉसेक थीटा मेरे प्यारे भाई। तो टेन थीटा का मतलब है सेक बटे कॉसेक, आपको यह भी ध्यान रखना है, समझे। अब देखिए टेन का उल्टा है कॉट, यानी कि कॉट कितना होगा, कॉस बटे साइन। तो साइन को अगर मैं ऊपर ले जाऊंगा तो ये हो जाएगा कॉसेक थीटा, और कॉस को अगर मैं नीचे लाऊंगा तो ये सेक थीटा। तो कॉट का मतलब है मेरे प्यारे भाई कॉसेक बटे सेक, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक। आगे चलें नाउ। अब मेरे प्यारे स्टूडेंट ये trigonometry की सबसे बेसिक आइडेंटिटी है जो आपको जाननी पड़ेंगी, और सबसे ज्यादा सवाल ssc लेवल पे इन्हीं आइडेंटिटी पे पूछे जाते हैं। सबसे पहला sine square theta plus cos square theta equal to one. अगर मैं यहां से साइन स्क्वायर थीटा निकालूंगा तो one minus cos square theta, one minus cos square theta को अपन लोग क्या लिख सकते हैं, तो आपका जवाब होगा sir a square minus b square के फॉर्मूले से one plus cos theta into one minus cos theta. आप बोलोगे जी कोई परेशानी नहीं है। इसी तरीके से cos square theta one minus sine square theta है, इसको आप लिख सकते हो one plus sine theta into one minus sine theta, one plus sine into one minus sine theta, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब यहां तक तो आप जानते हो, पेपर में कभी कभी इस रूप में लिखी हुई चीजें आती हैं, ये आपको समझना है। जैसे एग्जामिनर पूछ ले, ये आता है साइन बटे वन प्लस कॉस क्या होगा, तो आपको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन पे ध्यान देना है। Sine into sine sine square theta, जहां वन प्लस कॉस है वहां वन माइनस कॉस जरूर आएगा, यानी कि one plus cos into one minus cos sine square theta हो गया। कॉस बटे वन माइनस साइन लिखा हुआ है तो cos into cos cos square theta, जहां वन माइनस साइन है वहां वन प्लस साइन जरूर आएगा, वन प्लस साइन थीटा। बोलो समझे कि नहीं। इसी तरीके से sec square theta equal to one plus tan square theta, sec square theta minus tan square theta equal to one, काफी इंपॉर्टेंट है। तो यहां a square minus b square sec theta plus tan theta into sec theta minus tan theta बराबर वन। सेक प्लस टेन और सेक माइनस टेन एक दूसरे के रेसिप्रोकल होते, रिवर्स होते हैं। सेक प्लस टेन और सेक माइनस टेन उल्टे होते हैं। सेम आइडेंटिटी कॉसेक कॉट में भी चलती है, कॉसेक स्क्वायर थीटा बराबर one plus cot square theta. तो कॉसेक प्लस कॉट और कॉसेक माइनस कॉट भी एक दूसरे के उल्टे होते हैं। लेकिन इस रूप में अगर लिख देता है एग्जामिनर या सवालों में इस रूप में लिखे आते तो बच्चे खेल जाते हैं, घबराना नहीं है आपको। जैसे ये पूछ लिया टेन बटे सेक थीटा प्लस वन क्या होगा, जहां सेक प्लस वन है वहां सेक माइनस वन जरूर आएगा, ठीक है भाई। तो आप कहते हैं tan theta into tan theta tan square theta, तो टेन स्क्वायर थीटा क्या होता है, sec theta plus one into sec theta minus one. Same identity cot cosec के साथ भी है। ये समझ में आया सभी लोगों को? बेसिक आइडेंटिटी का आपका रिवीजन हो गया? हाँ जी, कोई तकलीफ?
आगे चलते हैं दोस्त। यस, ये बताइएगा मेरे प्यारे भाई, देखिए हर कोई जानता है कि sine square theta plus cos square theta बराबर वन। अगर आप उसका स्क्वायर करोगे तो साइन की power four theta plus cos की पावर फोर थीटा आएगा one minus two sine square theta cos square theta. लेकिन अगर आप उसका क्यूब करोगे तो साइन की power six theta plus cos की पावर सिक्स थीटा बराबर आएगा one minus three sine square theta cos square theta. कोई प्रॉब्लम? सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है मेरे दोस्तों ये। लेकिन इसी तरीके से अगर आप सेक और टेन वाले फॉर्मूले को स्क्वायर करोगे और क्यूब करोगे तो ये दोनों रिजल्ट बन के आएंगे। ये मैं क्यों बता रहा हूं? क्योंकि पेपर में ये सवालों में, बड़े बड़े सवालों में बीच में घुसा देता है। अगर आपको ये याद रहेगा डायरेक्ट तो आपको वैल्यू पुटिंग करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप सीधा इसको कर दोगे। भाई sec square theta minus tan square theta one होता है। अगर आप उसका स्क्वायर करोगे तो सेक की power four theta plus tan की पावर फोर थीटा कितना बनेगा, one plus two sec square theta tan square theta. अगर आप क्यूब करोगे तो सेक की power six theta minus tan की power six theta equal to one plus three sec square theta tan square theta. Same sec, sec और टेन और कॉसेक कॉट वाले में कोई फर्क नहीं है, दोनों एक ही बातें हैं, है ना, सेम ही तरीके से लिखा हुआ है। चलिए नाउ अब आप मुझे इस पे बेस एक छोटा सा सवाल करके बताइए। सवाल नंबर एक, ये जो सवाल है मजाक मत उड़ाइएगा, ठीक है ना। trigonometry अपने आप में ssc लेवल पे एक मजाक सब टॉपिक है, फ्री के नंबर है, जैसे फ्री में बट रहे हो रसमलाई की तरह भंडारा हो रहा है। मेंस 2021 के पेपर का एज it is पूछा हुआ सवाल है, जवाब दीजिए, क्या आंसर है इस सवाल का। साइन थीटा नौ बटे इकतालीस है, थीटा जीरो से नब्बे के बीच में आपसे पूछा है कॉट। अब ऐसा नहीं कि आप ट्रिपलेट लगाने बैठे पाइथागोरस थ्योरम, इतना समय नहीं है। साइन क्या होता है? साइन होता है परपेंडिकुलर बटे हाइपोटेनस। नौ इकतालीस, नौ चालीस इकतालीस ट्रिपलेट है तो बेस कितना आएगा, चालीस। अभी और कॉट क्या है? कॉट है जी भैया बेस बटे परपेंडिकुलर, यानी कि चालीस बटे नौ आंसर है, खत्म। देख सकते थे कॉट बेस बटे परपेंडिकुलर होता है, परपेंडिकुलर नौ है, नौ आएगा, ये चालीस है। कर लेंगे, ठीक है। मेंस 2021 में ये सवाल आया था मेरे दोस्तों, ध्यान से समझ लीजिएगा, ठीक। आगे चलेंगे प्यार से ना। ये बात आपको और समझनी है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अभी मैं इस पे आपको डायरेक्ट सवाल कराऊंगा तो आपको इनकी अहमियत समझ में आएगी जो प्री के पेपर में आए हैं। Sec square theta plus cosec square theta बराबर होता है sec square theta into cosec square theta के। ये प्लस का साइन मल्टीप्लाई में बदल जाता है सेक और कोसेक में। सेम इसी तरीके से प्यारे भाई tan square theta minus sine square theta, बीच में माइनस है, ध्यान रखिएगा, टेन और sine, tan square theta minus sine square theta, ये माइनस का साइन मल्टीप्लाई में बदल जाएगा, tan square theta into sine square theta. बोलो हाँ। इसी तरीके से देखिए टेन का उल्टा कॉट है मेरे प्यारे भाई, साइन पे यहां कॉस आ जाएगा, cot square theta minus cos square theta. इनको याद रखना बहुत आसान है, एक याद करोगे दूसरा अपने आप हो जाएगा। Cot square theta minus cos square theta बराबर है cot square theta into cos square theta के। बोलो यस और नो, आप बोलोगे जी सर।
ठीक, ये trigonometry की टेबल है, जीरो से नब्बे डिग्री तक आपको याद करनी है, हर एक स्टूडेंट को याद होगी। अगर आपको टेबल याद नहीं है तो गूगल पे सर्च करो trigonometry टेबल, रंग बिरंगी बहुत सारी टेबल आएंगी, जो आपको पसंद आए उसमें से कोई भी बैठ के याद कर लीजिएगा। ठीक है, याद करना है, ट्रिक से इसको कोई बनाने की कोशिश ना करे कि सर ट्रिक से याद करो, उस दिन समय नहीं है क्योंकि समय बर्बाद हो जाएगा। ठीक, आगे चले ना। ये जो स्लाइड है ये अब तक की सबसे इंपॉर्टेंट, हर स्लाइड को मैं इंपॉर्टेंट ही बोल देता हूं <laughs> कोई बात नहीं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है लेकिन वाकई में, ठीक है ना। अब जैसे शाहरुख खान इंपॉर्टेंट है तो हम अक्षय कुमार को इग्नोर थोड़ा ना कर सकते हैं, एक साल में छह फिल्में आ रही हैं उनकी, वो अलग बात है सारी फ्लॉप हो रही हैं। तो ये बताइए cot theta plus tan theta का होता है कॉट प्लस टेन, तो आप कहोगे sir cot theta plus tan theta बराबर, अभी कॉट टेन को साइन कॉस में बदलोगे तो वन बटे sine theta into cos theta, बोलो हाँ। और वन बटे साइन इंटू कॉस को वन बटे साइन कॉसेक हो गया, वन बटे कॉस सेक हो गया, sec theta into cosec theta. जहां भी आपको टेन प्लस कॉट दिखे तुरंत इस चीज को लगा दीजिएगा sec theta into cosec theta. आप जानते हैं मेरे दोस्तों कि जैसे साइन इंटू कॉस है, अगर मैं ऊपर नीचे यहां दो से गुणा कर लूं तो दो sine theta cos theta sine two theta होता है, तो दो को साइन टू थीटा से भाग करिएगा तो कितना आ जाएगा, दो कॉसेक टू थीटा, यानी कि टेन प्लस कॉट कितना होता है, दो कॉसेक टू थीटा। इसी तरीके से अगर बीच में माइनस है, ये कम बच्चे जानते हैं लेकिन ये भी इस्तेमाल होता है, कॉट माइनस टेन होता है दो कॉट टू थीटा, दो कॉट टू थीटा। ठीक है भाई, क्लियर, बात समझ में आई सभी को, ये बात समझ में आई होगी। अब ये वाला सवाल आप मुझे करके बताइएगा, सवाल नंबर दो बनाओ, एक सेकंड का मैं समय दूंगा। अरे तुमराम टीवी तुम आ गए भैया, <laughs> हजार रुपए तुम्हारे पास आए कहां से ये बताओ, जीएसटी इंस्पेक्टर बन गए हैं। अरे दुमराम टीवी भाई कॉन्ग्रेचुलेशन। सर मैंने आपका यूट्यूब से डिसऑनेस्ट सेलर वाला वीडियो और एग्जाम के एनालिसिस कभी स्किप नहीं करता था, और मैं आपका प्रीवियस ईयर बेस्ड कंपाइलेशन भी किया और आपका मेंस वाला बुक भी परचेज किया। गुरुजी मुझे दिल्ली आकर आ, सब सर लोगों से मिलना है। अरे दुमराम टीवी आप कभी भी दिल्ली आइए, हम आपको पर्सनली सभी लोगों से मिलवाएंगे। ठीक है भाई, एक हमारा गूगल फॉर्म है, आप वो सर्कुलेट है, आप उसको फिल कर दीजिए, हमारी टीम आपसे कोऑर्डिनेट करेगी, हम आपको हवाई जहाज की छत पे बिठा के लेके आएंगे यहाँ तक, ठीक है ना। मैं कोट उतार देता हूं भाई, मैं अपनी असली औकात में आ जाता हूं। नीचे आपको पता ही है मैंने क्या पहना है, हाफ पैंट, ठीक है भाई। हाँ अब ये बड़ा भारी है यार, कोट वोट कैसे पहनते हैं लोग, ये सही है। तुम लोगों का उत्तर आ रहा है दो, कैसे आ... <laughs> दुमराम टीवी बहुत बढ़िया बालक है।
लेकिन यार ये दुमराव टीवी का क्या मतलब है? वो तो कलर टीवी होता है, ब्लैक एंड व्हाइट, आजकल तो एलईडी आ गए हैं। दुमराव का क्या मतलब है? आपके गांव का नाम है क्या? सरनेम दुमराव है भी दुमराव भाई। Sine two theta into tan plus cot, आप जानते हैं कि टेन प्लस कॉट क्या होता है? ये देखो, अगर आपको याद होता तो इसमें कोई वैल्यू पुटिंग की जरूरत नहीं, आप वैल्यू पुटिंग से कर सकते हैं। टेन प्लस कॉट होता है दो कॉसेक टू थीटा, अभी समझा है मैंने, आप बोलोगे हाँ जी सर। साइन और कॉसेक एक दूसरे के उल्टे होते, कट गया, दो आंसर है, डी ऑप्शन करेक्ट है। बोलो हाँ कि ना? आगे चलते हैं, अगला सवाल ये बताइएगा, एकदम गोरा सवाल है आपकी तरह। कॉट थीटा बराबर रूट पांच प्लस दो, तो आपसे पूछा है cosec theta into sec theta का मान बताइए। 2020 के प्री में सवाल आया था, मैंने हल्का सा इसको चेंज कर दिया है, जवाब दीजिएगा दोस्तों। कॉट थीटा बराबर रूट पांच प्लस दो है, cosec into sec. Cot theta दिया है, कॉट थीटा क्या होता है? बेस बटे परपेंडिकुलर, पाइथागोरस लगा के हाइपोटेनस निकालो, फिर कॉसेक्स इंटू सेक करो, ऐसे तो जन्म बीत जाएगा, आंसर नहीं आएगा। कुछ छोटा सोचिए क्या है मेरे प्यारे भाई, इसलिए मैं कहता हूं कि छोटे छोटे जो रिजल्ट हैं अगर आपको ज्यादा याद है तो सवाल में आसानी रहेगी। अच्छा, गांव का नाम है दुमराव, मेरे गांव का नाम भर्रा है, तो दोस्त भगा भगा के मारते हैं वहां पे ना। तो cosec theta into sec theta, ये प्राणी मैंने आपको अभी समझाया। भाई कॉसेक इंटू सेक क्या होता है? कॉसेक इंटू सेक होता है कॉट थीटा प्लस टेन। बेटा बहादुर वो नहीं है जो ये जानता हो कि कॉट प्लस टेन बराबर कॉसेक इंटू सेक। असली योद्धा तो वही है जो ये जानता हो कि कॉसेक इंटू सेक बराबर कॉट प्लस टेन, समझे ना। अगर आपको सवाल में कॉट थीटा रूट पांच प्लस दो दे रखा है तो क्या आप यहां से टेन थीटा नहीं निकाल सकते? कॉट और टेन तो उल्टे होते हैं, है भाई। वन बटे रूट फाइव प्लस टू, तो यानी कि रूट फाइव माइनस दो आ जाएगा, स्क्वायर का डिफरेंस एक है रेशनलाइजेशन से, तो कॉट प्लस टेन कितना हो जाएगा भाई? इन दोनों को जोड़ेंगे दो रूट पांच इस सवाल का आंसर बनेगा। बी ऑप्शन करेक्ट है, बताओ है कि ना? <laughs> बच्चा करा भर्रा टीवी। <laughs> हाँ सर, मैं अपने शहर से बहुत प्यार करता हूँ, मैंने घर से ही यूट्यूब की हेल्प से जॉब ली है। अरे वाह, अपने शहर से सभी को प्यार होना चाहिए अपने गांव से। Very good, very good Dumraon TV, nice personality. ये बताइएगा, यदि कॉट थीटा बराबर पंद्रह बटे आठ है, थीटा एक्यूट एंगल है, तो आपसे पूछा इसका मान का होगा, का होगा इसका मान? ऐसा मत करो कि कॉट थीटा आपको दिख गया तो सबका मान रखने लग गए, पहले ना चीजों को सिंप्लीफाई कर लिया करो कि पूछा क्या आपसे, ये पूछा है, है ना। अब देखिए दो ऊपर भी है दो नीचे भी है, तो दो तो कॉमन लेके काट ही लेते हैं ना।
दो तो अपन लोग कॉमन लेके काट ही लेते हैं। आप बोलोगे हाँ जी सर, जो हो सके उसको काट दो। तो one minus cos one plus cos कितना हो गया जी, साइन स्क्वायर थीटा है भाई। One minus sine one plus sine क्या होगा, कॉस स्क्वायर थीटा। यानी कि देखो साइन को शॉर्ट में एस लिखेंगे, कॉस को शॉर्ट में सी लिखेंगे। साइन बटे कॉस टेन स्क्वायर थीटा आ गया मेरे प्यारे भाई, टेन को टी लिखेंगे, यानी कि टेन स्क्वायर थीटा आएगा, कॉट थीटा का उल्टा। आठ बटे पंद्रह का स्क्वायर चौसठ बटे दो सौ पच्चीस इस सवाल का आंसर है। सवाल वही करवाऊंगा जो अभी पेपर में आएंगे, ज्यादा हवाबाजी नहीं करेंगे, मेंस के टाइम पे हवाबाजी करने का बहुत समय है, ठीक है। तो टेन स्क्वायर थीटा आपको निकालना था, कॉट का उल्टा हो जाएगा। अभी भी बच्चे सी ऑप्शन बता रहे हैं, कैसे बालक है पता नहीं यार, क्या हो गया तुम लोगों को, ऐसे सवाल भी गलत करोगे तो कैसे नौकरी लगेगी। चलेगा, आगे चलेंगे, ये बताइएगा। सवाल है यदि कॉस थीटा बराबर सात बटे तीन रूट छह है और थीटा एक्यूट एंगल है तो आपको ये निकालना। इससे आसान सवाल तो बनता ही नहीं है कोई, ठीक है भाई। अगर कॉस थीटा सात बटे तीन रूट छह है तो यहां से साइन स्क्वायर थीटा क्या होगा, कि आपको चाहिए क्या, जो चाहिए उस पर ध्यान से देखा करो वैसी नजरों से। साइन स्क्वायर थीटा बराबर one minus cos square theta, cos square theta का मतलब उनचास बटे नौ छिक्का चौवन, तो पांच बटे चौवन आ गया जी। तो साइन स्क्वायर थीटा की जगह पांच बटे चौवन आप रखोगे तो सत्ताईस दूनी चौवन, पांच बटे दो हो गया। पांच बटे दो में से तीन बटे दो घटाओगे दो बटे दो, वन इस क्वेश्चन का आंसर है। बोलो क्या तकलीफ है इसमें, कर पा रहे हैं सभी बच्चे, कर पा रहे हैं। अगले सवाल, ठीक है भाई। देखिए सवाल आसान है बट इसकी जरूरत है, थोड़ा फास्ट फास्ट मैं आपको करवाऊंगा। चलो बनाओ, ठीक है भाई। ओके, अगर हम तेजी में नहीं करेंगे तो सवाल कम हो पाएंगे, कंटेंट कम जाएगा, समय भी तो कम है, बस आपको मजा आना चाहिए, ठीक है जी। ये बताइए यदि टेन थ्री टेन थीटा बराबर हाँ दो रूट तीन साइन थीटा, थीटा जीरो से नब्बे के बीच में है तो आपको इसका मान निकालना है। तो सबसे पहले थीटा पे सिंप्लीफाई करना होगा। अब देखो अभी देखिए रूट थ्री से मेरे दोस्तों आपका थ्री कट जाएगा रूट थ्री बार। अब टेन थीटा का क्या मतलब है, टेन थीटा का मतलब तो साइन बटे कॉस है ना, बराबर दो साइन थीटा। शॉर्ट में लिखा करो, कैंसल आउट हो गया। तो यानी कि मेरे दोस्त यहां से कॉस थीटा कितना आ गया, सी मतलब कॉस, कॉस थीटा आ गया root three by two, that means theta कितना है थर्टी डिग्री। तो थीटा यहां से तीस डिग्री है मेरे प्यारे भाई। अब सवाल में कुछ है नहीं, यहां पे रख देते हैं, यहां रखेंगे तो तीस दूनी साठ, कॉस एक्स साठ, दो बटे रूट तीन का square four by three, cot साठ मेरे दोस्तों वन बाई रूट थ्री का square one by three, sine तीस एक बटे चार प्लस टेन सिक्सटी हो जाएगा मेरे दोस्तों टेन रूट थ्री का स्क्वायर थ्री, तो पांच बटे तीन आएगा और नीचे कितना आ जाएगा, नीचे आ जाएगा तेरह बटे चार, तो ऊपर जाके चार बटे तेरह।
तो कितना है? बीस बटे उनतालीस इस सवाल का आंसर है, बी ऑप्शन करेक्ट है। पांच चौक बीस बटे उनतालीस, चार बटे तीन बता रहे हैं। क्या कर रहे हो यार तुम लोग, ऐसे सवाल में गलती करने की चेष्टा कैसे कर देते हो? थीटा थर्टी, यहां ध्यान देखिएगा नीचे टेन टू थीटा है, रूट थ्री का स्क्वायर थ्री आएगा, ठीक है ना, कैलकुलेशन में गलती ना करें, बी ऑप्शन। आगे चलेंगे, अगला सवाल, सवाल नंबर है आपके सामने यहां पर सेवन। बताइए जी कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा फटाफट। यदि कॉसेक थीटा बराबर बी बटे ए है तो आपसे पूछा है root three cot theta plus one upon tan theta plus root three की वैल्यू किसके इक्वल होगी। ठीक, आपको कॉसेक थीटा दिया है, बच्चे क्या होते हैं जैसे उनको दिखता है वैसे वैल्यू रखना शुरू कर देते हैं। मैं हमेशा बोलता हूं कि पहले जो चीज पूछी गई उसको सिंप्लीफाई कर लो। है भाई, आपसे ये पूछा गया है, ऊपर नीचे सेम बात है, बस ऊपर कॉट है नीचे टेन है, उल्टा है, तो इस कॉट थीटा को आप नहीं लिख सकते क्या एक बटे टेन थीटा? कॉट का मतलब क्या है? कॉट का मतलब है वन बटे टेन थीटा। जैसे ही आप एलसीएम लोगे तो ऊपर root three plus tan theta नीचे root three plus tan theta cut जाएगा, बचेगा क्या एक बटे टेन, और एक बटे टेन का मतलब कॉट थीटा बचेगा केवल। बोलो, तो इसको सिंप्लीफाई करके कॉट थीटा आ गया। कॉसेक थीटा बी बटा ए है, तो कॉट थीटा क्या होता है? Cosec square theta minus one का अंडर रूट, कॉट थीटा बराबर under root of cosec square theta minus one, तो B square minus A square upon नीचे ए आएगा, ए ऑप्शन करेक्ट है। बोलो हाँ, समझ पाए? <laughs> सुनील यादव कह रहे हैं सर मेरी जॉब कब लगेगी? बस जिस दिन तुम एग्जाम क्लियर कर लोगे उसी दिन लग जाएगी, ठीक है। अब कोई मैं भविष्यवाणी तो बताऊंगा नहीं आपको। अगला सवाल बताएंगे, सवाल नंबर आठ आपके सामने है जी, ये करेंगे दोस्त, ठीक है। एक महीने के लिए केवल पढ़ाई पढ़ाई पढ़ाई, बाकी सब त्याग दो, ठीक है भाई। हैं? अरे तुमको समझ में तो आ रहा है, ऐसा तो नहीं कि मैं खुद को पढ़ा के खुश हो रहा हूं। <laughs> सर जीडी दो मंथ में हो जाएगा ना सर? हाँ जीडी दो मंथ में हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है कि आपने कुछ पढ़ाई ना हो आज तक और जीडी निकालना है आज ही बैठ जाओ। थोड़ी बहुत पढ़ाई तो करी है तो जीडी दो महीने में करना संभव है, ऐसी कोई बड़ी चीज नहीं है। दिया है कॉस थीटा बराबर चार एक्स बटे वन प्लस चार एक्स स्क्वायर, तो आपसे पूछा है साइन थीटा का मान क्या होगा। भाई कॉस थीटा होता है बेस बटे हाइपोटेनस, साइन थीटा होता है परपेंडिकुलर बटे हाइपोटेनस, तो नीचे तो हाइपोटेनस सेम आएगा, वन प्लस चार एक्स स्क्वायर आएगा नीचे, वो एक ही ऑप्शन में यही उत्तर हो गया सी ऑप्शन। अरे ट्रिपलेट नहीं लग रहा, ए स्क्वायर माइनस बी, भाई यहाँ पे बेस ये हाइपोटेनस से परपेंडिकुलर क्या होगा, यही तो हो जाएगा ना, A square minus B square two A B और A square plus B square, इसको पकड़ के रखिए, ए की जगह वन रख दिया है, बी की जगह दो एक्स रख दिया है, बात समाप्त। अगला क्वेश्चन, सवाल नंबर नौ बताओ जल्दी से क्या आंसर है। यदि साइन थीटा बराबर two root A B upon A plus B है, ए और बी दोनों के ऊपर अंडर रूट है, ए बड़ा है बी से, बी बड़ा है जीरो से, तो आपसे पूछा है cos theta plus one upon cos theta minus one कितना होगा। करो। सवाल में साइन आपको दिया और आपसे कॉस के बारे में पूछा है, बताइए कैसे करेंगे प्यारे भाई। तो पहले तो कॉस ही निकालना होगा ना, आप ए बी की कोई वैल्यू भी पुट कर सकते हो, लेकिन उससे जल्दी तो मैं वैसे ही कर लूंगा। भाई मैं जानता हूं मेरे प्यारे भाई कि ये है triplet, this the Baba of triplet, यहीं पे ए बी का मान रख रख के नई नई चीजें बनाई जाती हैं। अब यहां पे क्या करा है, यहां पे ए की जगह रूट ए कर दिया, बी की जगह रूट बी कर दिया है। अभी दोस्तों ये मेरे दोस्तों आपका परपेंडिकुलर हाइपोटेनस, तो बेस कितना आएगा, बेस ए माइनस बी हो जाएगा ना बस। यहाँ पे ए स्क्वायर की जगह ए कर दिया, बी स्क्वायर की जगह बी कर दिया है, ठीक, कोई प्रॉब्लम। कॉस, कॉस का मतलब बेस बटे hypotenuse, A minus B upon A B. Cos theta का क्या मतलब है, A minus B upon A plus B, A minus B upon A plus B. बोलो ए प्लस बी तो कटेगा ही कटेगा। तो मेरे दोस्तों जब यहां पे आप जोड़ेंगे दो ए और ये घटाएंगे मेरे प्यारे भाई यहां से माइनस का दो बी, तो माइनस का ए बाई बी आंसर बनेगा इस सवाल का, बी ऑप्शन। कॉस का मतलब A minus B upon A plus B. तो जो देखो अगर डिनोमिनेटर सेम है तो कट ही जाता है, ध्यान मत दिया करो। ए माइनस बी में ए प्लस बी जोड़ेंगे दो ए, ए माइनस बी में ए प्लस बी घटाएंगे तो माइनस का दो बी, माइनस का A by B. Very easy, no need to do any value putting here. अगला बनाएंगे दोस्त, सवाल अगला आएगा आपके सामने दस नंबर। भैया जी जवाब दीजिएगा, क्या उत्तर है इस सवाल का, बोलो। मेंस का सवाल है, देखिए सवाल है यदि सेक थीटा बराबर ए बटा बी है, b is not equal to zero. सारी नहीं हम मार रहे हो भाई आज तुम। <laughs> तो आपसे पूछा है one minus tan square theta upon दो माइनस साइन स्क्वायर थीटा की वैल्यू क्या होगी। देखिए आप यहाँ पे ए बी की कोई वैल्यू भी पुट कर सकते हैं, लेकिन फिर उसके बाद हर एक ऑप्शन को चेक करना ये अपने आप में झंझट वाला काम है। तो आप सीधा सीधा बनाओ भाई, सेक थीटा अगर ए बटे बी है मेरे दोस्तों तो यहां से आप निकाल सकते हैं, सेक का मतलब हाइपोटेनस बटे बेस, तो परपेंडिकुलर कितना आएगा, परपेंडिकुलर आएगा जी आपका root A square minus B square. अभी बाई पाइथागोरस आपको ये निकालना है। अब ध्यान से सुनेगा, one minus tan square theta, तो one minus tan square theta का मतलब परपेंडिकुलर बटे हाइपोटेनस होता है ना, A square minus B square बटे ए स्क्वायर बटे बी स्क्वायर आएगा, ठीक है जी।
और नीचे दो माइनस साइन स्क्वायर थीटा। मैं ऑप्शन से देखूंगा कि कौन सा ऑप्शन पॉसिबल है। अगर मैं एलसीएम लूंगा तो बी स्क्वायर दो B square minus A square आना चाहिए, ऊपर दो B square minus A square आना चाहिए, यानी कि ये दोनों ऑप्शन हो ही नहीं सकते भाई। अगर आप यहां पे एलसीएम लोगे तो बी स्क्वायर की यहां गुणा होगी तो दो B square minus A square आना चाहिए कि नहीं, और ये बी स्क्वायर नीचे है तो बी स्क्वायर नीचे आना चाहिए, यहां बी स्क्वायर नीचे आ रहा, यही वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा दोस्तों, सवाल खत्म। ये नहीं होगा। आपको इस सवाल को पूरा सॉल्व करने की जरूरत नहीं है कि आप पूरा बैठ के बना रहे हैं, इतना टाइम नहीं होता एग्जाम में भाई। हम तो ये देखेंगे कि जब इसकी कैलकुलेशन करी जाएगी तो क्या पॉसिबल है जो आ सकता है। भाई ऊपर दो B square minus A square हो रहा है तो कि जादू से दो B square plus A square थोड़ा हो जाएगा, ये बी स्क्वायर नीचे आ रहा है तो नीचे ही तो आएगा, ऊपर थोड़ा ना पहुंच जाएगा हवा में। That means option number C, ये नीचे को कैलकुलेट करने की जरूरत है ही नहीं। हे cgl, तुमको जान से प्यारा बना लिया, दिल का सुकून आंख का तारा बना लिया, अब तुम साथ दो या ना दो तुम्हारी मर्जी, हमने तो तुम्हें जिंदगी का सहारा बना लिया। जय श्री राधे कृष्णा, सुप्रभात। यार cgl के सहारे बनाओगे तो वो रूठ जाएंगे। cgl तो जिंदगी काटने का जरिया है, जिंदगी बितानी तो उनके साथ है खुशी से। ये बताइएगा, सवाल नंबर ग्यारह आपके सामने है। <laughs> जी सवाल है साइन थीटा बराबर आठ बटे सत्रह, टेन अल्फा बराबर पंद्रह बटे आठ, तो आपसे पूछा है कॉस थीटा प्लस अल्फा कितना होगा। जी करो जल्दी से। ये आठ सत्रह पंद्रह आठ देख के दिमाग में कुछ घंटी बजती है क्या? आठ पंद्रह सत्रह ट्रिपलेट है। देखो मैं आपको दिखाता हूं, बहुत ही मजेदार सवाल है। स्टूडेंट क्या करेंगे कि इसमें फॉर्मूला लगाने लगेंगे ना कॉस ए प्लस बी का, लेकिन जरूरत नहीं है कि यह डाटा ऐसा सेट किया गया ट्रिपलेट। मैं जैसे साइन थीटा आठ बटे सत्रह बोला है, माना ये एंगल थीटा है, तो साइन का क्या मतलब है? परपेंडिकुलर बटे हाइपोटेनस, ये आठ बटे सत्रह हो जाएगा। आप बोलोगे जी सर, तो पाइथागोरस से ये कितना आ जाएगा पंद्रह। अब सवाल में बोला है टेन अल्फा बराबर पंद्रह बटे आठ, पंद्रह बटे आठ टेन अल्फा है, टेन मतलब परपेंडिकुलर बटे बेस, परपेंडिकुलर ये बेस यानी कि ये एंगल अल्फा होगा, तभी तो टेन अल्फा पंद्रह बटे आठ आएगा। मतलब ये जो थीटा और अल्फा है क्या है, दोनों एक्यूट एंगल है जिनका सम नब्बे है। ठीक है भाई, यानी कि थीटा प्लस अल्फा नाइंटी डिग्री है। दोस्त बहुत ही प्यारा सवाल है। तो कॉस नब्बे आपसे पूछा है जीरो, ए ऑप्शन करेक्ट है, सी ऑप्शन बता रहे हैं। अच्छा इन्होंने क्या करा, कॉस थीटा प्लस अल्फा है ना, तो cos theta plus cos alpha कर दिया। <laughs> नौकरी चाहिए ssc में और कॉस थीटा प्लस अल्फा है ना, तो क्या करें, कॉस के अंदर गुणा कर रहे हैं, cos theta plus cos alpha आठ बटे सत्रह पंद्रह बटे सत्रह, ले बाबूजी तेईस बटे सत्रह। अलग अलग नमूने हैं, विभिन्न प्रकार की प्रजातियों में ऐसे उत्पन्न होते हैं। <laughs> ठीक है भाई, आपको समझ आ रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर करें जिससे कि आपका जो रिएक्शन है मुझे पता चलता रहे। ठीक, ना समझ में आ रहा है तो तीन बार लाइक करें आप। सवाल नंबर बारह बताइए जी, इस क्वेश्चन का क्या आंसर है? <laughs> यार इतनी जल्दी तैतीस मिनट हो भी गया है, स्पीड तो सही है। पर सवाल है थ्री टेन थीटा बराबर two root three sine theta, theta zero से नब्बे के बीच में। तो ये देखिए ऐसा सवाल अभी हो चुका, ठीक है ना, ये वाला क्वेश्चन ना सेम ही था, कौन सा कहां मर गया, ये रहा छह नंबर। तो इसको आप बनाइएगा खुद से। तेरह नंबर में अगला सवाल करवाऊंगा जी, ये बनाओ। हमसे मोहब्बत का दिखावा ना किया कर, मालूम है तेरी वफा की डिग्री फर्जी है। <laughs> फेलिस्टियस रीडर का कमेंट है ये। डिग्री फर्जी तो उनकी है जो सबसे ऊंचे पद पे बैठे हैं, महामहिम। <laughs> ये बताइएगा जल्दी से, तेरह नंबर। वफा की जो डिग्री है वो सामने वाले की पोस्ट देखकर दी जाती है। <laughs> बढ़िया बढ़िया शेर मार रहे हैं देखो जी। सवाल है यदि चार साइन स्क्वायर दो एक्स माइनस दस डिग्री बराबर तीन है, दो एक्स माइनस दस जीरो से नब्बे के बीच में, तो आपसे इसका मान पूछा है, क्या होगा? ठीक है ना, ऊपर ये x minus पांच है, नीचे तीन एक्स माइनस पंद्रह। देखिए क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए पहले अपन लोगों को x की वैल्यू निकालनी होगी, तब ये सॉल्व होगा। तो चार को इधर ले आते हैं, तीन बटे चार अंडर रूट ले लेते हैं। तो यहां से साइन दो एक्स माइनस दस डिग्री कितना आ जाएगा, तो आपका जवाब होगा सर तीन बटे चार का ये under root root three by two. और रूट थ्री बाई टू कितना होता है, साइन सिक्सटी होता है, sine sixty root three by two. That means यहां से ये हो गया। कुछ बच्चे क्या करते हैं कि साइन से साइन काट देते हैं, ये कटता नहीं है, कंपेयर होता है। ठीक है भाई, तो दो एक्स माइनस दस साठ है, तो यहां से एक्स की वैल्यू कितनी आएगी, साठ और दस सत्तर बटे दो पैंतीस एक्स, पैंतीस डिग्री आ गए प्यारे बच्चे, बोलो हाँ। ये यहां रख देते हैं, पैंतीस माइनस पांच तीस, साइन तीस मतलब एक बटे दो, एक बटे दो की पावर चार, एक बटे सोलह, ये कितना होगा कॉस तीस, कॉस तीस root three by two, root three by two की पावर चार नौ बटे सोलह। नीचे करेंगे मेरे प्यारे भाई वन माइनस पैंतीस तिया एक सौ पांच माइनस पंद्रह नब्बे, साइन नब्बे वन और एक कॉस नब्बे जीरो। यहाँ पे एक्स की जगह पैंतीस रखेंगे तो कॉस नब्बे जीरो हो जाएगा, पूरा जीरो हो गया, तो नीचे बना वन। तो ये दस बटे सोलह होगा, दस बटे सोलह को हम पांच बटे आठ लिख सकते हैं, तो बी ऑप्शन यहां पर सही बनता है। ठीक है, चलिए अगला सवाल आपके सामने आएगा, सवाल नंबर है भाई चौदह जी, इसको बताइए क्या आंसर होगा इस सवाल का।
सवाल है यदि sec minus tan upon sec plus tan बराबर वन बाई सेवन है, थीटा पहले क्वाड्रेंट में है, तो आपसे पूछा है cosec plus cot square theta upon cosec minus cot square theta. देखिएगा मेरे दोस्तों, आपने कंपेंडो डिविडेंडो का नियम समझा है, जानते हैं आप रेशियो में, ठीक है भाई, हमने यहां पे लिखा भी है, यस, कि अगर दो फ्रैक्शन इक्वल हैं ना, ए बटे बी बराबर सी बटे डी, तो a plus b upon a minus b बराबर c plus d upon c minus d. ये trigonometry में भी और एल्जेब्रा में, पूरे एडवांस मैथ में हर जगह यूज होता है। इसी का एक्सटेंडेड एप्लीकेशन आपको समझना है। अगर मैं आपके सामने ये लिखूं, ठीक है भाई, कि x plus Y बटे x minus Y बराबर a बटे b है, आपको ये दिया हुआ है, तो मैं आपसे पूछूं कि बताओ x से y की वैल्यू क्या होगी, बताओ जल्दी से। अगर x plus Y बटे x minus Y a बटे b है तो x से y का रेशियो कितना होगा, तो आपका जवाब होगा sir a plus b upon a minus b. Compondo dividendo से यही आता है, a plus b upon a minus b, आपको ध्यान रखना। जब भी आपको ऐसी फॉर्म दिखे तो आप डायरेक्ट x से y का रेशियो निकाल सकते हैं, a plus b upon a minus b. बोलो हाँ। तो यहां पे ये जो सवाल है मेरे दोस्तों वो यही है, sec minus tan upon sec plus tan one by seven है, तो आपसे ये पूछा है। तो सुविधा की दृष्टि से प्लस को ऊपर बना लेते हैं और माइनस को नीचे, ठीक है ना, ये हो जाएगा वन बाई सेवन भी पलट जाएगा तो सात बटे एक हो जाएगा मेरे दोस्त। कोई परेशानी? आप बोलोगे जी सर एक धेले की इसमें परेशानी नहीं है, तो यही बन गया वो x प्लस वाई बटे x minus Y ए बटे बी। तो यहां से सेक बटे टेन आ जाएगा मेरे दोस्त, सेक थीटा बटे टेन थीटा कितना बनेगा, तो आपका जवाब होगा सर सात प्लस एक आठ अपॉन सात माइनस एक छह, चार बटे तीन। और सेक बटे टेन होता कितना, जवाब दो, कोसेक थीटा, यानी कि कोसेक थीटा हो गया मेरे प्यारे भाई यहां से चार बटे तीन। बोलो कोई प्रॉब्लम? कोसेक थीटा की वैल्यू फोर बाई थ्री आ गई, ठीक। अब कोसेक थीटा फोर बाई थ्री आ गया, यहां पर रख देते हैं four by three. Cot square theta कितना आएगा, कॉट स्क्वायर थीटा आएगा cosec square theta minus one है, cosec square theta minus one यानी कि सोलह बटे नौ माइनस वन, सात बटे नौ, कॉट स्क्वायर थीटा सात बटे नौ होगा। ये फोर बाई थ्री माइनस सात बटे नौ। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखिए नौ सेम कर लेते हैं ऊपर नीचे, तो ये, ये कितना हो जाएगा बारह सात उन्नीस, और ये मेरे दोस्तों अभी चार से बारह बनाने के लिए चार से गुणा करेंगे ना, अच्छा चार चौक सोलह, सोलह सात तेईस आएगा जी, चार चौक सोलह और सोलह सात तेईस, तेईस तो है नहीं यहाँ पे, सोलह माइनस सात कुछ गड़बड़ है, ए ऑप्शन। कॉसेक थीटा चार बटे तीन है तो कॉट स्क्वायर थीटा आएगा, cosec square theta minus one, सोलह बटे नौ माइनस वन सात बटे नौ। तो यहाँ पे अच्छा तीन से गुणा करनी है ना आपको, तो ये उन्नीस आएगा दोस्तों, और ये यहाँ पे भी तीन से गुणा करेंगे, बारह माइनस सात पांच, उन्नीस बटे पांच आंसर है ए ऑप्शन, ठीक है ना। तो दोनों जगह सेम बना लेते हैं नौ नौ, इससे क्या होता है आपकी कैलकुलेशन कम होती है, ठीक। आगे चलेंगे, अगला सवाल, सवाल फेंक के मारेंगे आपकी तरफ, सवाल नंबर पंद्रह, ये बताइएगा जल्दी से क्या उत्तर है जी इसका। ये कमेंट तो रोको भाई। कल एक स्टूडेंट था हरियाणा का, यहीं सोनीपत का था, सोनीपत का था ना वो, सोनीपत का लड़का था, उसके पिताजी से बात हुई तो उसके पिताजी इतने खुश थे, मतलब डबल ए में वो सिलेक्ट हुआ था। और मैंने लड़के से याद उसके पिताजी से बात की तो पिताजी की जो खुशी थी ना वो मुझे फ़ोन कॉल पे अच्छी तरीके से समझ आ रही थी। वो कह रहे थे सर आप बड़ा मीठा बोलते हो। मैंने कहा अंकल जी आपने मुझे कोने में देखा नहीं है, फिर कैरवेल एप्लीकेशन पे कितना मीठा बोलता हूँ मैं। यूपी वाले लोगों से तो लोग दूर ही हट जाते हैं। <laughs> पर मुझे बड़ा अच्छा लगा कि मतलब वो मुझे अच्छी तरीके से पहचान रहे थे कि लड़का हमसे पढ़ रहा है। वो कह रहे थे सर आपकी वीडियो देखता बड़ा मीठा बोलते हैं। मैंने कहा ठीक है। मैंने अंकल जी को इनवाइट भी किया। तो बड़ा अच्छा एक्सपीरियंस होता है कि जब किसी के माँ बाप भी अप्रिशिएट करते हैं, माँ बाप खुश होते हैं, साफ साफ उनकी आवाज़ में एक मिनट की कन्वर्सेशन में ही उनकी खुशी दिखाई देती है, ठीक है। लड़का भी कम एज का था, बाईस तेईस साल का था। फिर मैंने कहा पिताजी से कि थोड़ा बच्चे का लगन वगन करवाओ, तो कह रहे <laughs> अब तो पाँच सात साल मौज लेने दो लौंडे को। <laughs> ज्यादा फायदे में वही है जो कम उम्र में नौकरी ले लेता है, क्योंकि उसके पास एंजॉय करने का समय होता है, घूमने फिरने का, ठीक। अब नौकरी अगर अट्ठाईस उनतीस साल की एज में लगेगी, अगले दिन से रिश्ते आने शुरू होंगे, घर वाले भी डंडा करेंगे शादी करो, शादी होते ही वो डंडा करेगी पैसा दो, ठीक है। क्योंकि लड़कियां जो हैं पहले होती थी अबला, आप जैसे कमाओगे, नौकरी आपकी लगी, आप पैसा कमा के घर को लाओगे, महीने की आपकी सैलरी अट्ठाईस तारीख को आ जाती है जैसे, तो कहेंगे अबला, अट्ठाईस में से अट्ठाईस तारीख हो गई ना, पैसे ला, अब इसमें से लाओ। लेकिन अब अबला नहीं है, नाउ दे आर सबला, जितना भी कमाया सब ला इधर <laughs> और ये पांच रुपए तू रख अपने। <laughs> तो उनसे थोड़ा बच के रहें।
सवाल है पांच कॉट थीटा बराबर तीन, तो आपसे पूछा इसका मान क्या होगा। इक्कीस बटे चौवालीस कैसे कर पा रहे हैं? देखिए यहां पे आपको ये क्या रेशियो दे रखा है, साइन कॉस। अगर आपको रेशियो पता है तो सवाल को उड़ के कर लेंगे। अब कॉट का क्या मतलब? कॉट का मतलब है कॉस बटे साइन। आप बोलोगे जी सर पांच उधर जाएगा तीन बटे पांच, यानी कि कॉस, ये रेशियो का सवाल है, trigonometry का सवाल है ही नहीं। कॉस की जगह तीन रख दो, साइन की जगह पांच, साइन की जगह पांच, पांच छह तीस और ये तीन तिया नौ, तीस माइनस नौ इक्कीस, ठीक है भाई। साइन की जगह पांच, सात पंजे पैंतीस और तीन तिया नौ, पैंतीस और नौ चौवालीस, तो इक्कीस बटे चौवालीस इस सवाल का आंसर है भाई लोग, डी ऑप्शन करेक्ट है। अगला सवाल हम आपकी तरफ देंगे, सवाल नंबर है सोलह, ये बताइएगा जल्दी से। सवाल है टेन थीटा बराबर दो बटे रूट तेरह, तो आपसे पूछा है three cosec square theta plus ये, इसका मान आपको निकालना है। अब देखो ना ऊपर नीचे डिग्री सेम है, कॉसेक सेक में चल रहा है। ये सवाल trigonometry के सबसे फेमस है, ये सवाल ट्रिग्नो के है ही नहीं, ये सवाल एक्चुअली में रेशियो के हैं। आप जानते हैं टेन क्या होता है, साइन बटे कॉस, और साइन बटे कॉस को हम क्या लिख सकते हैं, सेक बटे कॉसेक। टेन का मतलब है सेक बटे कॉसेक थीटा, और ये कितना दे रखा है आपको, दो बटे रूट तेरह दे रखा है। आप बोलोगे जी बहुत बढ़िया, यानी कि सेक थीटा की जगह दो रख दो और कॉसेक थीटा की जगह रूट तेरह रख दो, बस। ये सेक कॉसेक की वैल्यू नहीं है, ये हम रेशियो निकाल रहे हैं, ठीक है भाई। तो यहाँ पे कॉसेक की जगह रूट तेरह, रूट तेरह का स्क्वायर तेरह तिया उनतालीस और उनतालीस और आठ सैंतालीस हो गया, ठीक है भाई, फोर्टी सेवन। तो ऊपर फोर्टी सेवन आएगा जो कि एक ही ऑप्शन है, बी यही हो जाएगा, आगे सॉल्व करने की जरूरत है ही नहीं, खत्म, हटाओ इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन, सवाल आपके सामने देंगे भैया जी हम, इस सोलह नंबर सवाल था, सत्रह नंबर प्रश्न, ये जवाब दीजिएगा दोस्त, इसका क्या आंसर है। यदि कॉस ए बराबर रूट दस बटे रूट पंद्रह है तो आपसे पूछा इसका मान क्या होगा। बहुत सारे बच्चे जोश जोश में यहाँ पे वैल्यू रखना शुरू कर देते हैं, जबकि देखा करो जो चीज आपसे एक्चुअल में पूछी गई है वो है क्या। ये सिंप्लीफाई हो सकती है क्योंकि ऊपर नीचे सेम ही है, बस उल्टा ही तो लिखा हुआ है। स्टूडेंट ये जो कॉसेक स्क्वायर ए है ये क्या है, कॉसेक स्क्वायर ए का मतलब है वन बटे साइन स्क्वायर ए। ये जो टेन है, टेन का मतलब कुछ और नहीं है, वन बटे मेरे दोस्तों कॉट स्क्वायर ए। आप बोलोगे जी सर, और नीचे क्या है, नीचे भी सेम चीज है, sine square A plus cot square A. तो जैसे ही आप एलसीएम लोगे तो sine square A plus cot square A cut जाएगा, तो बचेगा क्या, वन बटे sine square A into cot square A का मतलब कॉस स्क्वायर ए बटे साइन स्क्वायर ए, ये कैंसिल आउट, तो वन बटे कॉस स्क्वायर यानी कि सेक स्क्वायर ए। सेक स्क्वायर ए आपको दिया हुआ है मेरे दोस्तों, अल्टीमेटली आपको यहां से केवल सेक स्क्वायर ए निकालना था। सवाल में आपको कॉस ए दे रखा है रूट दस बटे रूट पंद्रह, मतलब क्या है, पांच दूनी दस, पांच तीन पंद्रह, रूट दो बटे तीन। सेक इसका उल्टा होगा रूट तीन बटे दो, उसका स्क्वायर करेंगे तो थ्री बटे दो इस सवाल का आंसर बनेगा। सी ऑप्शन करेक्ट है।
बोलो आसान है। ऐसे और भी सवाल बनाए जा सकते हैं थोड़े थोड़े चेंज कर करके, ठीक जी। अगला क्वेश्चन बनाइएगा आप, सवाल नंबर आपके सामने आएगा भैया जी 18। प्रैक्टिस हद से ज्यादा जरूरी है, जो स्टूडेंट जितनी प्रैक्टिस करेगा वो उतना बढ़िया स्कोर करेगा लास्ट आवर में। सवाल में दिया है sec minus tan upon sec plus tan बराबर तीन बटे पांच, तो आपसे पूछा cosec plus cot upon cosec minus cot की वैल्यू क्या होगी जी, करिए। देखिए दोस्त, जब भी आपको सवाल में प्यारे भाई ये दे रखा है इस टाइप का, तो आप कंपेंडो डिविडेंडो लगा सकते हैं। सुविधा के लिए प्लस ऊपर कर लेते हैं, माइनस नीचे कर लेते हैं। भाई ये तीन बटे पांच है स्टूडेंट, तीन बटे पांच का उल्टा कितना हो जाएगा, तो आपका जवाब होगा सर जी पांच बटे तीन, यही हो जाएगा कि नहीं। तो प्यारे भाई ये x plus y upon x minus y बन गया ना, तो यहां से सेक बटे टेन आ जाएगा, सेक थीटा बटे टेन थीटा आएगा कि नहीं आएगा? आप बोलोगे हाँ जी सर, उड़ उड़ के आएगा। कितना आएगा? पांच प्लस तीन बटे पांच माइनस तीन है भी आठ बटे दो चार। तो सेक बटे टेन क्या होता है? कॉसेक है भी। सेक बटे टेन क्या होता है? कॉसेक, क्योंकि मैंने आपको बता दिया कि टेन बराबर होता है सेक बटे कॉसेक थीटा, तो कॉसेक थीटा की वैल्यू चार आ गई। अब आपको स्टूडेंट यहां से ये निकालना है, बताओ। देखिए प्यारे भाई, हर कोई जानता है कि कॉसेक माइनस कॉट और कॉसेक प्लस कॉट एक दूसरे के उल्टे होते हैं, तो जो नीचे कॉसेक माइनस कॉट है ये ऊपर पहुंचेगा कॉसेक प्लस कॉट में। तो मैं इस बात को लिख सकता हूं कॉसेक प्लस कॉट का होल स्क्वायर, क्योंकि वन बटे कॉसेक माइनस कॉट बराबर कॉसेक प्लस कॉट होता है। ठीक है भाई, कॉसेक थीटा तो आपको चार दे ही रखा है, कॉट थीटा कितना हो जाएगा? Under root of cosec square theta minus one, root पंद्रह। तो चार प्लस रूट पंद्रह का स्क्वायर स्टूडेंट आपको निकालना था, वो कितना आएगा दोस्तों, जवाब दीजिएगा। ठीक है भाई, ए ऑप्शन इसका आंसर बनेगा। ए प्लस बी का square, A square plus B square plus two A B, सोलह प्लस पंद्रह इकतीस प्लस दो चौक आठ रूट पंद्रह, इकतीस प्लस आठ रूट पंद्रह उत्तर है इस सवाल का। वन बटे cosec minus cot, cosec plus cot बन जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। टेन के सब्सक्राइबर कह रहे हैं मैं तो शादी ही नहीं करूंगा। देखिएगा <laughs> आप ओशो को सुनते हैं, ओशो एक महान दार्शनिक हैं, उनके <laughs> एक रिसर्चर था, उसने रिसर्च करी शादी करने के फायदे और शादी करने के नुकसान, उसने पूरी लिस्ट बनाई तीन साल तक। तो आखिर में जब कंक्लूजन निकला तो एक कंक्लूजन उसने बताया कि शादी करने के फायदे ज्यादा हैं, पूरा एक फायदा ज्यादा है शादी करने का ना करने से। वो कौन सा है? अनुभव मिलेगा। तो अनुभव के लिए शादी करिए। अगर पत्नी अच्छी मिल गई तो जिंदगी स्वर्ग बन जाएगी, और पत्नी अगर आप जानते हो जो, जो जिस बात का डर है, तो आप फिलोसफर तो बन नहीं हो फिर। तो सवाल नंबर अट्ठारह हो गया, उन्नीसवें पे हम आएंगे।
सवाल नंबर है उन्नीस जी, जवाब दीजिएगा इस क्वेश्चन का क्या आंसर है। <laughs> शादी से डरते बहुत हैं लोग। <laughs> ये बच्चा कह रहा सर मेरे पड़ोस में उसकी घरवाली ने पड़ोसी को कपड़े की तरह धोया, मेरा शादी का मन नहीं है सर। <laughs> संजय कुमार कपड़े धोने को रहे नहीं होंगे उस दिन, तो सोचा आदमी को ही धो दें। ये बताइएगा उन्नीस नंबर। <laughs> यदि x है, x बराबर a plus a sine alpha cos beta, y बराबर ये है, z बराबर ये है, तो आपसे पूछा इसका मान। अच्छा सवाल है, देखिए आंसर अल्फा बीटा पे डिपेंड नहीं कर रहा, आंसर फिक्स वैल्यू है, तो अपनी मर्जी से अल्फा बीटा का मान कुछ भी रख सकते हैं जो आपको पसंद आए। तो मैं मैं यहां से अल्फा बीटा को जीरो रख देता हूं, वैल्यू पुटिंग में ध्यान रख सकते हैं। ये आपका जीरो हो जाएगा मेरे दोस्तों, ये भी आपका पूरा जीरो हो जाएगा है भी, और ये आपका ये आपका जेड बराबर यहां से सी हो जाएगा। तो x की वैल्यू आ गई भैया a, x की वैल्यू a आ गई तो जीरो हो गया, y की वैल्यू b आ गई ये भी जीरो हो गया, z की वैल्यू c आ गई, c बटे c वन हो गया, वन का स्क्वायर वन, तो वन ही इस क्वेश्चन का आंसर है, बी ऑप्शन सही बनता है। आगे चलेंगे स्टूडेंट अगले सवाल की तरफ। सवाल हम फेंकेंगे यहां पे, ये उन्नीस नंबर क्वेश्चन था, अभी इक्कीस, ये बताइएगा भाई। हम्म बीसवां स्निप नहीं हुआ बीच में ना। सवाल है एक राइट एंगल ट्रायंगल है जिसमें एंगल बी नब्बे है, एसी माइनस बीसी दो है, ए बी बराबर चार रूट दो है, तो आपसे पूछा है सेक ए प्लस कॉट सी करो। मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है मेरे प्यारे भाई ये वाला मोस्ट, मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट किस लिए बोल रहा हूं कि अगर आप इसको बेसिक से करेंगे तो आपका समय खराब होगा, उतना ज्यादा भी नहीं बट होगा। आपके सामने एक राइट एंगल ट्रायंगल है जिसमें एंगल ए बी सी ये वाला एंगल नब्बे डिग्री का है, ठीक है भैया जी। बोला है एसी और बीसी का डिफरेंस दो है, ए बी जो है वो चार रूट दो है, फोर रूट दो, फोर रूट दो। आपसे पूछा सेक ए प्लस कॉट सी। अब सवाल में जब ये दे रखा है कि एसी और बीसी का डिफरेंस दो है, यानी कि एसी और बीसी इंटीजर रही होंगी साइड दोनों, एसी और बीसी की वैल्यू ऐसी होंगी कि उनका डिफरेंस दो आए और ये वाली साइड चार रूट दो आए। तो एक तो तरीका है कि आप इसको एक्स मानो, ये आपका एक्स प्लस दो आएगा, या पाइथागोरस लगाओ, पाइथागोरस से एक्स की वैल्यू निकालो, और दूसरा हिट एंड ट्रायल अंदाजे से। भाई जब सवाल में ये साइड चार रूट दो बोले, चार रूट दो कितना होता है? चार रूट दो होता है लगभग फाइव पॉइंट सिक्स, कि रूट टू होता है वन पॉइंट फोर वन फोर, यानी कि ये साइड जो है लगभग पांच पॉइंट छह से बड़ी होनी चाहिए। अगर मैं छह मानूंगा, इसको चार मानूंगा, तो क्या ये चार रूट दो आएगा? नहीं भाई। अगर मैं इसको सात मानता हूं और मैं इसको पांच मानता हूं सपोज, तो क्या आएगा मेरे प्यारे भाई, ये सात और पांच मानेंगे तो क्या ये चार रूट दो आएगा, उनचास चौबीस आएगा नहीं। आठ और छह, आठ और छह पे अट्ठाईस नहीं है भाई। अगर मैं इसको नौ मानता हूं और इसको सात मानता हूं तो क्या ये पाइथागोरस से चार रूट दो आएगी, इक्यासी माइनस उनचास बत्तीस, हाँ जी आएगा, यानी कि यही सही है। तो हिट एंड ट्रायल से क्योंकि बहुत बड़ी वैल्यू होंगी नहीं, छोटी वैल्यू होंगी। ये नौ है सात है, पाइथागोरस लगाओगे कितना आएगा, इक्यासी माइनस उनचास बत्तीस आएगा। बत्तीस का अंडर रूट होता है फोर रूट दो, यानी कि साइड नौ होगी ये सेवन होगी। तो ऐसा सवाल जब भी आए तो आप हिट एंड ट्रायल से करेंगे, ठीक। तो आपसे पूछा है सेक ए, तो ये वाला एंगल ए है, तो सेक क्या हो गया आपका, हाइपोटेनस बटे बेस, यानी कि नौ बटे चार रूट दो plus cot C. Cot C का मतलब क्या हो गया, कॉट का मतलब बेस बटे परपेंडिकुलर, ये वाला एंगल सी है बे दोस्तों। तो बेस कितना है सात और परपेंडिकुलर है चार रूट दो, सात बटे चार रूट दो। तो नौ सात सोलह, सोलह बटे चार रूट दो करेंगे तो चार हो जाएगा, चार बटे रूट दो मतलब दो रूट दो, तो दो रूट दो इस क्वेश्चन का आंसर है। काफी प्यारा सवाल है, ऑप्शन नंबर ए यहां पर करेक्ट है, समझे? ठीक, चलिए अगला सवाल बनाएंगे हम लोग। सवाल आपके सामने आएगा यहां से बाईस नंबर। जी स्टूडेंट जवाब दीजिएगा इस क्वेश्चन का क्या आंसर है फटाफट। कल हमने हमारे इस चैनल पे एक छोटी सी क्लिप डाली थी, एक लड़की से हमने बात करी, बिहार की दो बहनें थीं और दो दो उनकी गवर्नमेंट जॉब लगी है, दोनों बहनों की सिलेक्शन हुआ है। एक बहन इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में लगी है और उनकी फैमिली कंडीशन भी उतनी अच्छी नहीं थी, बट बिहार के एक डिस्ट्रिक्ट से हैं और दोनों बहनें, दोनों की गवर्नमेंट जॉब लगी है। आप समझ रहे हैं कितनी बड़ी बात है, और घर से केवल ऑनलाइन कोचिंग करके। ये आप भी कर सकते हो अगर आप ढंग से मेहनत करो। आजकल तो लड़कियां भी झंडे गाड़ रही हैं, रैंक वन भी लड़कियां, यूपीएससी में भी लड़कियां, नीट में भी लड़कियां, ssc में भी लड़कियां, और बोर्ड के एग्जाम में तो लड़कियां ही हैं, लड़के तो हैं ही नहीं। कोई इज्जत नहीं बची है तुम्हारी। <laughs> ठीक है, आया। यदि sec x plus cos x बराबर तीन है तो आपसे पूछा है tan square x minus sine square x की वैल्यू कितनी होगी।
आप देख सकते हैं बहुत ही आसान सवाल है, आपको पावर एक दे रखी है और आपको पावर दो में जाना है। तो कैसे आएगा मेरे दोस्तों, हर कोई स्टूडेंट जानता है कि इसका स्क्वायर करना होगा दोनों तरफ से, तभी तो जाओगे। तो यहां से सेक सेक स्क्वायर एक्स कितना आ जाएगा, सेक स्क्वायर एक्स हो जाएगा one plus tan square x plus cos square x, cos square x क्या हो जाएगा one minus sine square x plus दो सेक एक्स कॉस एक्स, दो सेक एक्स कॉस एक्स दो हो जाएगा बराबर तीन का स्क्वायर नाइन। तो आपको चाहिए tan square x minus sine square x, tan square x minus sine square x चाहिए। तो दो तीन चार, चार उधर पहुंचेगा, नौ माइनस चार पांच, तो पांच इस सवाल का आंसर बनेगा ए ऑप्शन। सीडीएस का फेवरेट सवाल है ये। अनुभव पांडे जी ने सौ रुपए दिए, खतरनाक सर धुआं धुआं कर दिया। अभी तो खतरनाक आया ही नहीं है अनुभव पांडे, अभी तो बच्चों वाले सवाल हैं। और इतनी धनराशि मत दीजिए भाई, मुझे देख के हार्ट अटैक सा आता है। ठीक, हमारे पास ऑलरेडी काफी कुछ है, आप अपने पास रखिए संभाल के। आप यहाँ पे कमेंट कर सकते हैं, केवल आप आंसर बता दो सही, मैं उसी में खुश हूं। चलेगा, ये 22 नंबर सवाल हमने करा, अब हम 23 नंबर सवाल पे आएंगे। ठीक है, गोरे गोरे सवाल आएंगे अब जी, बनाइएगा। <laughs> एमडी साहिल कह रहे हैं सर दस हजार लौंडे हो गए, पानी पी लीजिए। देखिए मुझे पानी से कोई परहेज नहीं है, मैं जल पीऊंगा। जल है तांबे के गिलास में, ठीक है भाई। दस हजार की जगह अगर दस बच्चे होते तो भी हम जल पीते, जल देवता का अपमान नहीं किया जाता। कुछ ही तो देवता हैं जिनके हम प्रत्यक्ष दर्शन कर सकते हैं, जल देवता, सूर्य देवता, ठीक है। <laughs> चलिएगा, ये बताइएगा दोस्त, seven sine square theta plus four cos square theta five है, थीटा पहले क्वाड्रेंट में है, तो आपसे पूछा इसका मान क्या होगा, ऑप्शन आपके सामने। देखिए अब यहां से मैं आपको सात आठ क्वेश्चन कराऊंगा trigonometry में बेसिक क्वाड्रेटिक इक्वेशन वाले। क्वाड्रेटिक इक्वेशन पे सवाल आते हैं दोस्त, आप उन सवालों को सॉल्व करके पहले क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व करने, फिर आपको आंसर बताना है, और बहुत फेमस है। अब जैसे आपको ये सॉल्व करना है यहां से, है ना, तो ये ये चार कॉस स्क्वायर थीटा है, सात साइन स्क्वायर थीटा, तो सात को ब्रेक करके लिख लो ना, three sine square theta plus four sine square theta. अब ऐसे मैंने क्यों लिखा ब्रेक करके, और प्लस चार कॉस स्क्वायर थीटा, तो बराबर कितना आ जाएगा जी ये पांच, कि चार साइन स्क्वायर थीटा प्लस चार कॉस स्क्वायर थीटा फोर हो गया। अब पांच माइनस चार मेरे दोस्तों कितना आ गया एक, तो साइन स्क्वायर थीटा आ जाएगा वन बाई थ्री, तो sine theta one by root three आ गया। यहां से sine theta one by root three आ गया, बोलो हाँ, यानी कि साइन का मतलब होता है दोस्तों परपेंडिकुलर बटे हाइपोटेनस, तो बेस कितना आ जाएगा यहां से रूट दो, ठीक है ना, तीन माइनस एक दो, तो बेस यहां से रूट दो आ जाएगा। तो ये मेरे दोस्तों चार हो जाएगा ना, four sine square theta plus four cos square theta, इसलिए मैंने ब्रेक करके इसको लिखा, ठीक है।
फॉर्मूला ठीक है एकदम। चलो इधर देखो, अब मेरे प्यारे भाई हम यहाँ पे रख लेते हैं वैल्यू, ठीक है दोस्त, केवल वैल्यू रखनी है, अब इस सवाल में कुछ बता बचानी है। सेक क्या होता है, हाइपोटेनस बटा बेस, तो हाइपोटेनस बटे बेस करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, root three by root two. Tan theta क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर बटा बेस, तो वन बाई रूट टू। अब root two cot theta, cot theta का मतलब बेस बटे perpendicular, root two, root two गुणा रूट टू दो। कॉस थीटा का मतलब मेरे दोस्तों बेस बटे hypotenuse, root two by root three, root two by root three करेंगे मेरे प्यारे भाई तो ये रूट दो बचेगा। तो तीन प्लस एक चार बटे रूट दो का मतलब चार बटे रूट दो हो जाएगा दो रूट दो, दो रूट दो बटे दो माइनस रूट दो ये आएगा मेरे प्यारे भाई, ठीक है ना। अब ऑप्शन में ये नहीं दे रखा है, तो ऑप्शन में जब इसका रैशनलाइजेशन करेंगे तो ये आएगा, ऊपर पॉजिटिव पहुंचेगा। भाई ऊपर नीचे अगर मैं रूट दो से काट दूं तो यही हो जाएगा ना, ऊपर नीचे अगर रूट दो काट लेता हूं, दो बटे रूट दो माइनस वन, रूट दो से काट लेते हैं, इसका रैशनलाइजेशन करेंगे तो दो इंटू रूट दो प्लस वन ये आएगा। ए ऑप्शन करेक्ट है। समझ में आया? ठीक, एक सेकेंड, एक स्टूडेंट कह रहा है कि सर इस स्लाइड में कुछ गड़बड़ है, मैं देख लेता हूं क्या गड़बड़ है। कहाँ मर गई स्लाइड, ये वाला है, हाँ, कॉसेक की पावर फोर प्लस आएगा यहाँ पे, ठीक है। चलो कितने सवाल हो गए भाई, स्पीड कम है, स्पीड बढ़ानी पड़ेगी, तेईस ही हुए हैं, अपन को करने हैं बहुत सारे। ये है चौबीसवां सवाल, ये बताइए जी इसका क्या आंसर है। बेस्ट सवाल आ गया, बेस्ट क्वेश्चन। दोस्त आए थे कब्र पे दिया जलाने के लिए, दोस्त आए थे कब्र पे दिया जलाने के लिए, रखा हुआ फूल भी ले गए कमीने लड़कियां पटाने के लिए। अबे तुम्हारी ऐसी मारे। <laughs> ऐसी अपशब्द यहां इस्तेमाल ना करें। <laughs> दोस्त आए थे कब्र पे दिया जलाने के लिए, रखा हुआ फूल भी ले गए कार्यक्रम बढ़ाने के लिए। <laughs> तुम्हारे दोस्त ऐसे होंगे। आंसू बहाए कि नहीं उन्होंने? साइन स्क्वायर थीटा बटे tan square theta minus sine square theta बराबर पांच, थीटा एक्यूट एंगल है, तो आपसे पूछा इसका मान क्या होगा। तो भाई एक तो आप जानते हो कि यहां पे कैची गुणा करो, आपस में प्रेम विवाह कराओ और तब आपका उत्तर आएगा, लेकिन अभी अभी मैंने समझाया था कि tan square theta minus sine square theta क्या होता है, tan square theta minus sine square theta बराबर होता है tan square theta into sine square theta, होता है कि नहीं? इस sine square theta sine square theta cut जाएगा, एक बटे tan cot square theta, cot square theta पांच, तो कॉट थीटा की वैल्यू आ गई रूट पांच, रूट पांच बटा एक, कॉट थीटा का मतलब बेस बटे परपेंडिकुलर, तो हाइपोटेनस कितना आएगा पाइथागोरस से रूट छह। तो जो चीज में आप समय खराब करते वो आपने दो तीन सेकंड में पता लगा ली। अब हम यहां रख सकते हैं साइन का मतलब परपेंडिकुलर बटे हाइपोटेनस, वन बाई रूट सिक्स, चौबीस बटे छह चार हो जाएगा। सेक का मतलब मेरे दोस्तों हाइपोटेनस बटा बेस, रूट छह बटे रूट पांच, तो छह बटे पांच आएगा, पांच तिया पंद्रह, छह तिया अठारह। और नीचे कॉसेक स्क्वायर थीटा का मतलब मेरे दोस्तों हाइपोटेनस बटे परपेंडिकुलर, रूट सिक्स का स्क्वायर छह चिंग छत्तीस, कॉट कितना है, कॉट तो रूट फाइव है, रूट फाइव का स्क्वायर पांच सत्ते पैंतीस, तो चार माइनस अट्ठारह माइनस चौदह बटा एक माइनस चौदह इसका आंसर आएगा, माइनस का फोर्टीन उत्तर है, बी ऑप्शन करेक्ट है। बोलो आसान है, ठीक है भाई। <laughs> चलो आगे चलते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल हम आपकी तरफ फेंकेंगे, सवाल नंबर है पच... अभी तक मैंने जितने भी कराए हैं उनमें सबसे इंपॉर्टेंट यही है पच्चीस नंबर, इसको बताइएगा जल्दी से। कॉस स्क्वायर थीटा बटे cot square theta plus sine square theta minus one बराबर थ्री है, तो आपसे पूछा इसका मान कितना होगा जी, ऑप्शन आपके सामने। अच्छा अब ध्यान से समझने की कोशिश करेगा, मेरे देखे दिमाग में ये चीज मैं जानता हूं कि जब भी ऑप्शन में रूट थ्री होता है तो या तो थर्टी डिग्री पे सेट किया होता है सवाल या साठ डिग्री पे, या तो थर्टी पे सेट होगा या साठ पे, ठीक है भाई। तो या तो आप चेक करके देखो या फिर आप सॉल्व कर लो। सॉल्व करना ज्यादा आसान है क्योंकि आप जानते हैं कि sine square theta minus one क्या होगा, sine square theta minus one होगा माइनस कॉस स्क्वायर थीटा, और cot square theta minus cos square theta क्या होगा, cot square theta minus cos square theta, अभी पढ़ाया मैंने, cot square theta minus cos square theta बराबर है cot square theta into cos square theta के कैंसल आउट मेरे दोस्तों। तो एक बटे कॉट स्क्वायर थीटा आ गया tan square theta, tan square theta तीन है तो यानी कि थीटा सिक्सटी डिग्री होगा। तो एक सेकंड में निकाल लिया। तो छोटे छोटे रिजल्ट अगर आपको पता होंगे तो आप आसानी से कर पाएंगे। थीटा सिक्सटी है तो टेन सिक्सटी रूट थ्री और कॉसेक सिक्सटी का मतलब कितना, दो बटे रूट तीन, तो कितना आएगा जी ये पांच बटे रूट तीन, पांच बटे रूट तीन का मतलब B option, five root three by three. समझ में आया? ठीक, आगे चलेंगे अगले सवाल की तरफ। सवाल नंबर आपके सामने आएगा ये छब्बीसवां सवाल जी, ये बताइएगा इस क्वेश्चन का क्या आंसर है।
बोलो। सवाल में है यदि पांच साइन स्क्वायर थीटा बराबर three into one plus cos theta, theta zero से नब्बे के बीच में, तो आपको कॉसेक प्लस कॉट निकालना है। ऑप्शन जरूर देखा करो भाई, ऑप्शन में इक्कीस भी आ रहा है रूट में तो सॉल्व करना पड़ेगा। अब ये बताओ पांच साइन स्क्वायर थीटा का क्या मतलब है? साइन स्क्वायर थीटा का मतलब है one minus cos one plus cos, one minus cos one plus cos, तो वन प्लस कॉस कट जाएगा, केवल वन माइनस कॉस थीटा बचेगा दोस्त। वन माइनस कॉस थीटा बराबर थ्री, पांच उधर जाएगा तीन बटे पांच, वन माइनस तीन बटे पांच दो बटे पांच, तो दो बटे पांच वैल्यू आएगी कॉस थीटा की। बोलो एक सेकंड में जब निकालना सीखोगे तब जाके सिलेक्शन होगा। Okay, sine square theta one minus cos one plus cos cancel out हो जाएगा, वन प्लस कॉस, तो वन माइनस कॉस बचेगा केवल। अब कॉस क्या होता है? कॉस होता है बेस बटे हाइपोटेनस, तो परपेंडिकुलर आएगा पच्चीस माइनस चार रूट इक्कीस, रूट इक्कीस आपका परपेंडिकुलर है। बोलो हाँ, ये आप यहां रख देते हैं। कॉसेक का मतलब है जी आपका हाइपोटेनस बटे परपेंडिकुलर, पांच बटे रूट इक्कीस, और कॉट का मतलब मेरे दोस्तों बेस बटे, यानी कि दो बटे रूट इक्कीस, तो कितना होगा सात बटे रूट इक्कीस हो गया, सेवन बाई रूट इक्कीस हो गया। तो दोनों से रूट सेवन काट सकते हैं ना, तो रूट सेवन बाई थ्री बच जाएगा। रूट सेवन बाई थ्री इस क्वेश्चन का आंसर बन रहा है। कौन सा ऑप्शन है? ए ऑप्शन आंसर है। बोलो ठीक, आगे चलेंगे अगले सवाल की तरफ। सवाल आपके सामने आएगा यहां से सत्ताईस नंबर, ये बताइएगा जल्दी से इस वाले का क्या आंसर है। सर ये पीडीएफ मिलेगी विद सॉल्यूशन। देखिए इन सवालों की पीडीएफ नहीं मिलेगी, इसके अलावा मैंने सौ क्वेश्चन की पीडीएफ डलवाई है वो मिलेगी, ठीक है। और इनकी पीडीएफ में बोर्ड पे जो सॉल्यूशन कर रहा हूं ना वही बनवा दूंगा, वो मिलेगी, ठीक है जी। ये बताइएगा साइन स्क्वायर थीटा बटे cos square theta minus three cos theta plus दो है बराबर वन है। थीटा पहले क्वाड्रेंट में आपको ये निकालना है। आपको क्या दिया साइन स्क्वायर थीटा बराबर cos square theta minus three cos theta plus दो, ये आपको दिया हुआ है। थीटा पहले क्वाड्रेंट में है, ये आपको निकालना है। अगर इस सवाल के ऑप्शन को देखो तो हर ऑप्शन में रूट थ्री आ रहा है, मतलब या तो या तीस पे सेट है या तो थीटा की वैल्यू तीस डिग्री होगी या साठ डिग्री होगी। थीटा की वैल्यू तीस हो ही नहीं सकती कि तीस बटे दो करेंगे पंद्रह, पंद्रह डिग्री नाक में दम करेगा, यानी कि थीटा की वैल्यू साठ डिग्री होगी, सिक्सटी डिग्री। बात समाप्त। ऐसे सोचा जाता है बिना, अगर आपको बेसिक से करना है तो क्वाड्रिक इक्वेशन सॉल्व करेंगे जिसमें लगेगा टाइम। बिना क्वाड्रिक इक्वेशन सॉल्व करके बता सकते हो, क्योंकि अगर ऑप्शन में रूट थ्री आ रहा है केवल तो या तो तीस पे सेट है या फिर साठ पे सेट है, ठीक। तीस पे नहीं हो सकता वो कि तीस बट्टे दो पंद्रह हो जाएगा, पंद्रह डिग्री की वैल्यू पे इतनी अच्छी आंसर आ जाए ये तो है, हो नहीं सकता।
अब आप इसको सॉल्व भी कर सकते हैं मेरे दोस्तों, देखिएगा अगर आप अंडर रूट का स्क्वायर करेंगे रैशनल आएगा, ये रैशनल नंबर है। अगर लेफ्ट साइड में रैशनल है तो राइट साइड में भी रैशनल होगा, ये भी रैशनल है तो ये भी रैशनल होना चाहिए। और रैशनल कब आएगा? जब कॉस थीटा आपका 60 हो, थीटा आपका 60 डिग्री हो, कॉस 60 एक बटे दो होता है। अगर कॉस 30 डिग्री हुआ तो ये तो इरेशनल हो जाएगा, इस वजह से थीटा आपका 60 डिग्री होगा। यहां पर रखेंगे टेन तीस वन बाई रूट थ्री का स्क्वायर वन बाई थ्री और साइन तीस कितना हो जाएगा वन बाई एक बटे दो का स्क्वायर एक बटे चार। ये कितना है मेरे दोस्तों, टेन साठ रूट थ्री का स्क्वायर थ्री और साइन साठ ये हो जाएगा आपका अभी रूट थ्री बाई टू। ठीक, कोई परेशानी आप बोलोगे नहीं sir. One by three plus one by four ये आपका सात बटे बारह होगा, यानी कि ऊपर सात आएगा, सात एक ही ऑप्शन में, ये आगे सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं है, डी ऑप्शन खत्म। सात प्राइम नंबर मिल गया ना, वो एक ही ऑप्शन में आ रहा है ऊपर। ये मेंस का सवाल है, मेंस में भी ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं, कोई घबराने वाली बात नहीं है। ये सवाल देखो जरा जल्दी से, पिनक, क्या नाम है इन भाई का, पिनक पानी ददी हाच है, क्या कह रहा है बच्चा ये? सर मेरी किडनी स्टोन का ऑपरेशन हु-, हुआ है, इसलिए जो आपके बैच सितंबर में आया था उसको नहीं ले पाया, अब डर लग रहा है आपसे, थोड़ा सा मोटिवेशन और थोड़ा सा मार्गदर्शन चाहता हूँ, प्लीज़ हेल्प मी, बहुत हिम्मत करके कर रहा हूँ चैट। ये आप बैच लेना है कि मार्गदर्शन लेना है? देखिए आप अपनी जो डिटेल है, हमारी टीम का जो नंबर है ना सोशल मीडिया पे अवेलेबल है, आप उस पर व्हाट्सएप कर दीजिए अपनी ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर, हम देखते हैं। ठीक है जी। हाँ, और बैच की अब कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि एक महीने में आप बैच पूरा पढ़ नहीं सकते, हम ये फ्री पढ़ा रहे हैं, आप यहीं से पढ़िए, और क्या चाहिए बताओ। <laughs> सवाल है यदि 11 sine square theta minus cos square theta plus four sine theta minus four equal to zero, तो आपसे पूछा इसका मान क्या होगा। अब इस सवाल के ऑप्शन को देखो, हर ऑप्शन में रूट थ्री आ रहा है, मतलब या तो ये 30 डिग्री पे सेट है या 60 डिग्री पे सेट है। अब किस पे सेट है कैसे पता लगेगा? भाई 30 पे ही सेट होगा क्योंकि दुगना आसान करना आसान रहेगा 60। नहीं पता चला ध्यान से देखेगा, राइट साइड में जीरो चाहिए तो मेरे दोस्तों ये तो रैशनल आएगा क्योंकि यहां अंडर रूट आएगा नहीं, ना यहां अंडर रूट आएगा ना यहां अंडर रूट है। इसका मतलब ये चीज भी बिना अंडर रूट के होनी चाहिए, बिना अंडर रूट के ये चीज होनी चाहिए, मतलब थीटा 30 डिग्री होगा क्योंकि साइन 30 एक बटे दो होता है रैशनल, क्योंकि साइन 60 रूट थ्री बाई टू होता है इरेशनल, तो थीटा शुड बी 30 डिग्री। ऐसे एक सेकंड में पता लगा लेते हैं हम। यहां पर रख देंगे कॉट साठ one by root three plus cos साठ मेरे दोस्तों वन बाई टू, सेक साठ मेरे प्यारे भाई दो और माइनस टेन साठ ये रूट थ्री, तो दो प्लस रूट तीन बटे दो रूट तीन, अब ये क्या हो जाएगा, दो प्लस रूट तीन का स्क्वायर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई, और नीचे कितना दो रूट तीन। जब एलसीएम लेंगे तो ये दो मान एक बटे दो माइनस रूट तीन क्या होगा, दो प्लस रूट तीन हो जाएगा ना, दो प्लस रूट तीन का स्क्वायर क्या होता है seven plus four root three, तो seven plus four root three बटे दो रूट तीन इस सवाल का आंसर है। ठीक है, तो ऊपर सेवन आना चाहिए, सेवन आना चाहिए, तो ये तो है नहीं मेरे दोस्तों, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पे पांच आ रहा, पांच तो कहीं है ही नहीं ना, ये भी नहीं होगा, ये होगा। एग्जैक्ट आपको निकालना है तो आप ऐसे देखो कि ऑप्शन में नीचे अंडर रूट नहीं है, तो नीचे अगर आपको अंडर रूट हटाना है तो रूट थ्री से गुणा करनी होगी, जिससे कि नीचे अंडर रूट हट जाए, तभी तो नीचे छह बनेगा और ऊपर क्या होगा सात रूट तीन प्लस बारह, तो बारह प्लस सात रूट तीन बटे छह आ जाएगा। इस सवाल का आंसर ए ऑप्शन करेक्ट है। ठीक है दोस्त, आगे चलेंगे अगले सवाल की तरफ। सवाल आपके सामने बनेगा जी यहां पर अब उनतीस नंबर। ये बताइएगा भाई इस क्वेश्चन का क्या आंसर है। देकर गुलाब का फूल ये कह गया टोकरी वाला, तुम करते रह जाओगे एक तरफ मोहब्बत यारो, उसे ले जाएगा कोई सरकारी नौकरी वाला। आंसू इलाहाबादी ये कह रहे हैं। वेरी गुड आंसू, लेकिन ऐसी बात नहीं कि उसको केवल सरकारी नौकरी वाले भी ले, ले, ले जा सकते हैं। आजकल टिकटॉकर भी ले जा रहे हैं, प्राइवेट जॉब वाले भी ले जा रहे हैं, बिजनेसमैन भी ले जा रहे हैं। अब किसी आदमी के चार पेट्रोल पंप चल रहे हैं तो लेके जाएगा कि नहीं उसको? हर जगह सरकारी नौकरी का झंडा थोड़ना है। ये बताइएगा, सवाल है यदि tan theta minus cot theta बराबर कोसेक थीटा है, थीटा जीरो से नब्बे डिग्री के बीच में है, तो आपसे ये पूछा है। अब इसको सॉल्व करने में आपको कई दिन लगेंगे अगर आप इसको सॉल्व करने लगे, लेकिन ऑप्शन देखो, हर ऑप्शन में रूट थ्री आ रहा है, मतलब या तो ये तीस पे सेट है या ये साठ पे सेट है। आप चेक कर लो, रूट थ्री मतलब तीस साठ पे सेट, भाई तीस पे होगा नहीं क्योंकि ये नेगेटिव बन जाएगा, तो साठ पे सेट होगा। अभी रूट थ्री, अगर मैं थीटा को साठ रखता हूं तो टेन साठ है root three minus one by root three, दो रूट तीन और बराबर कॉसेक साठ भी दो रूट तीन हो गया। तो देखो सेट हो रहा है कि नहीं, इसको आप कैलकुलेट कर ही सकते हो। तो मैं आपको केवल यह सिखाना चाहता हूं कि ऐसे बहुत सारे सवाल पेपर में पूछे जाते हैं बल्क में, हमारी किताब में भी दे रखे हैं आठ हजार वाली में, उन सभी सवालों को आप ऐसे हिट एंड ट्रायल से कर सकते हो बिना सॉल्व करे। ठीक है भाई, और भी क्वेश्चन लेंगे। ये देखिएगा, जैसे सवाल नंबर है आपके सामने यहां पर, ये उनतीस तीस तो ऐसे ही, ये बताओ इकतीस नंबर, इसको करो जरा।
अब यहां पे दिखाई दे रहा है पांच साइन स्क्वायर थीटा प्लस चौदह कॉस थीटा बराबर तेरह, थीटा जीरो से नब्बे के बीच में है, तो आपसे पूछा इसका मान क्या होगा। अब यहां ऑप्शन में तो रूट थ्री वगैरह नहीं दिख रहा, तो ये फर्जी सवाल तो है नहीं जो अभी तक हम करते आ रहे हैं। सोना बाबू को आज कॉल करके बोल दो अब बात एक महीने बाद होगी, डूब जाओ पढ़ाई में, यही आखिरी रास्ता है, इतनी वैकेंसी दोबारा नहीं आएंगी। किरण ले नहीं बनी। <laughs> ठीक है भाई, जो बच्चा कह रहा है बात उसने मजाक में लिखी है, लेकिन ये सीरियस है मेरे हिसाब से। तो आप एक कदम आगे बढ़ के ब्लॉक कर दीजिए एक महीने के लिए, वो ज्यादा मोटिवेट रहोगे। काश में साइन थीटा होती, तुम कॉस थीटा होते, स्क्वायर लगाते और एक हो जाते। बिल्कुल भैया, ऐसे भी हो सकता है काश में सेक थीटा होता, तुम टेन थीटा होती, स्क्वायर करते फिर घटाते फिर एक हो जाते। यहां देखिएगा मेरे प्यारे भाई, इसका मतलब यहां आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व करनी पड़ेगी। पहले एक ही ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो में लाओ भाई, ये साइन ए कॉस ए गलत बात है, तो साइन स्क्वायर थीटा को आप कॉस में कन्वर्ट करना आसान है। साइन स्क्वायर थीटा को आप क्या लिख सकते हो, one minus cos square theta प्यारे भाई, ठीक है भाई। अब देखिए माइनस पांच कॉस स्क्वायर थीटा उधर चला जाएगा, प्लस पांच कॉस स्क्वायर थीटा, ये चौदह कॉस थीटा को भी उधर फेंक देते, माइनस चौदह कॉस थीटा, ठीक है भाई। इस पांच एकम पांच को उधर फेंक देते हैं, तेरह माइनस पांच आठ बराबर जीरो, यही आ गया। तो आपके सामने क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई एक ही लाइन में। यहां से आप कॉस थीटा निकाल सकते हैं कि नहीं। ऐसी दो संख्याएं जिनकी गुणा करके पांच अट्ठे चालीस आए और जोड़ के आए माइनस का चौदह, कौन सी संख्या है ऐसी, चार और दस। अभी गुणा करोगे देखो माइनस गुणा करोगे कितना आएगा, चालीस आएगा, जोड़ोगे माइनस चौदह आएगा। अब कॉस स्क्वायर थीटा का कोएफिशिएंट पांच है, पांच से भाग होगा। ये जो भी वैल्यू है इनको आप रिवर्स करेंगे, साइन को रिवर्स करना होता है। कॉस थीटा की दो वैल्यू आ गई, ये तो पॉसिबल ही नहीं है कि कॉस थीटा का मान एक से छोटा होता है, तो कॉस थीटा चार बटे पांच आ गया। चार बटे पांच का मतलब बेस बटे हाइपोटेनस, यहां से परपेंडिकुलर कितना आ गया आपका तीन, तो परपेंडिकुलर तीन आ गया। बोलो आसान हो गया कि नहीं सवाल अब आपके लिए, कि सेक का मतलब क्या है, कॉस का उल्टा पांच बटे चार, और कॉट थीटा का क्या मतलब है, कॉट थीटा का मतलब है जी बेस बटे परपेंडिकुलर यानी कि चार बटे तीन। कॉसेक का क्या मतलब है मेरे दोस्तों, हाइपोटेनस बटे perpendicular five by three plus tan का मतलब है परपेंडिकुलर बटा बेस यानी कि तीन बटे चार। ये आ गया मेरे प्यारे भाई। हर एक की वैल्यू देखिए, जल्दी जल्दी करा करो स्टूडेंट, कुछ भी इसमें नहीं है। अब नीचे बारह, ये बारह कटी जाएगा दोस्तों तो कितना आएगा, पंद्रह प्लस सोलह इकतीस, ऊपर इकतीस बनेगा, एक ही ऑप्शन में इकतीस बनना, यही करेक्ट है, बात समाप्त।
आगे चलें तो इकतीसवें सवाल का आंसर हो गया, ठीक है भाई। आगे बढ़ जाएं हम। सवाल कौन सा था ये? आज मुझे बहुत सारे सवाल करवाने हैं। बत्तीसवां, इसको बताओ, ये मेरा फेवरेट सवाल है, कौन करेगा इस सवाल को? देखिए ये क्लास खत्म होने के बाद जो हमारे गोपाल सर हैं वो भी प्रैक्टिस सेशन ले रहे हैं अपने यूट्यूब चैनल पे, ठीक है। इंग्लिश बाय गोपाल सर करके उनका चैनल है, आप गोपाल वर्मा इंग्लिश लिखेंगे यूट्यूब पे आ जाएगा। आप उस प्रैक्टिस सेशन को भी जरूर अटेंड करें, वो एक घंटे में पूरा एक इंग्लिश का एक मॉक टेस्ट सॉल्व करवाते हैं, ठीक है भाई, कंसेप्ट के साथ जरूर देखो इसे। सवाल है यदि चार माइनस छह cos square theta minus sine theta बराबर जीरो है, थीटा जीरो से नब्बे डिग्री के बीच में है, तो आपसे कॉट प्लस टेन। अब इस सवाल के ऑप्शन में देखेंगे तो रूट पांच आ रहा है, मतलब ये फर्जी सवाल तो है नहीं, इसको भी आपको सॉल्व करना है, तो एक ही क्वेश्चन में लिखना होगा। भाई साइन है तो कॉस स्क्वायर थीटा को अपन लोग क्या लिखेंगे, कॉस स्क्वायर थीटा को हम लोग लिख सकते हैं ये one minus sine square theta, जिससे कि एक ही मटेरियल में बने, एक ही ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो में लाना है। माइनस माइनस प्लस छह साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा और ये माइनस का साइन थीटा और ये चार माइनस छह माइनस का दो हो जाएगा बराबर जीरो। देखो कितनी इजी क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई है। तो क्या आप यहां से साइन थीटा नहीं निकाल सकते बच्चों? साइन थीटा कितना आ जाएगा, ऐसी संख्या है जिनकी गुणा करने पर माइनस बारह आए, जोड़ के माइनस एक आए, कौन सी है, चार तिया बारह, चार तिया बारह होती है, जोड़ोगे तो ये आएगा माइनस का एक। अब ये छह है मेरे प्यारे भाई, तो छह से भाग करेंगे, जो भी वैल्यू उसका साइन रिवर्स करेंगे, प्लस ये माइनस। ये तो हो नहीं सकता क्योंकि थीटा आपको पहले क्वाड्रेंट में लेना है, तो साइन थीटा यहां से कितना आ गया, चार बटे छह, चार बटे छह का मतलब दो बटे तीन, यानी कि आपका दोस्तों परपेंडिकुलर दो है और हाइपोटेनस तीन है, तो बेस आपका रूट पांच रहेगा, नौ माइनस चार रूट पांच। सवाल समाप्त। आपसे क्या पूछा, कॉट प्लस टेन, कॉट का मतलब बेस बटे perpendicular, root five by two plus ten का मतलब टू बाई रूट फाइव, तो दो रूट पांच आएगा भाई नीचे और ऊपर पांच प्लस चार नौ, तो नौ बटे दो रूट पांच आंसर है। ये जल्दी आपको प्रोसेस करना है, ठीक। आगे चलें, अगले सवाल की तरफ हम चलेंगे। सवाल नंबर आपके सामने आएगा जी यहां पर, ये क्वेश्चन था आपका बत्तीस, तैतीस भी इसी प्रकार से। आप मुझे चौंतीसवां बताइएगा जी, चौंतीसवें क्वेश्चन का आंसर कितना होगा? <laughs> ये बच्चा कह रहा सर इंटरवल करिए, बीड़ी पीना है। यार कैसी बातें करते हो तुम, तुमको कुछ शर्म हया है? कुछ शर्म हया है तुम्हें? <laughs> सवाल है बारह cot square theta minus इकतीस कॉसेक थीटा प्लस बत्तीस इक्वल टू जीरो, थीटा जीरो से नब्बे के बीच में, तो आपसे पूछा है साइन थीटा का मान क्या होगा। देखिए अगर आप इस सवाल के ऑप्शन देखें, साइन थीटा, साइन थीटा का मान माइनस एक से एक के बीच में होता है, एक से छोटा, तो ये ऑप्शन तो पॉसिबल ही नहीं है, एक से छोटा आना चाहिए ना, ये ऑप्शन पॉसिबल है। अब दो ऑप्शन में आप फंस गए, बी और सी में, दोनों ही एक एक से छोटे हैं ना। अब किसी भी एक ऑप्शन को उठा के यहां रख के देख लो, अगर सेटिस्फाई कर गया तो वो ठीक है, नहीं तो अगला तो ठीक है ही। एक हो गया अब ऑप्शन से करने वाला कि किसी भी एक ऑप्शन को यहां पे पिक करके देख लो, एक ही वैल्यू को सेट होगी तो वो आंसर हो जाएगा, अदरवाइज अगला आंसर होगा। दूसरा कि आप यहां पे सॉल्व करके भी बना सकते हैं। अब कैसे भाई, यहां पे इक्वेशन आपको दिख रही है, कॉट है ये कॉसेक, तो एक ही में लिखो ना, ये कॉट स्क्वायर थीटा को आप क्या लिख सकते हो, कॉट स्क्वायर थीटा को आप लिख सकते हो cosec square theta minus one, ये हो जाएगा। तो बारह से गुणा करेंगे तो बारह कॉसेक स्क्वायर थीटा, बारह cosec square theta minus thirty one cosec theta बोलो, और ये बत्तीस माइनस बारह बीस इक्वल टू जीरो। तो आपके सामने की क्वाड्रिक इक्वेशन बन गई कॉसेक थीटा में। तो यहां से कॉसेक थीटा की वैल्यू आप डायरेक्ट निकाल सकते हो, बोलो नहीं निकाल सकते। ऐसी दो संख्या जिनकी गुणा करने पर बारह गुणा बीस दो सौ चालीस आए और जोड़ के आए माइनस का इकतीस, गुणा करके तो दो सौ चालीस आए और जोड़ के माइनस का इकतीस आए, कौन सी संख्याएं? तो पंद्रह और सोलह हो गया, अभी पंद्रह गुणा सोलह दो सौ चालीस होता है, जोड़ के माइनस इकतीस आना चाहिए, ये हो जाएगा। अब ये बारह है, जो भी कोफिशिएंट होता है कॉसेक स्क्वायर थीटा का उससे भाग देना होता है। इनका साइन रिवर्स करिए दोस्तों, रिवर्स करेंगे, बोलो हाँ यस और नो, तो यानी कि पंद्रह बटे बारह तो ये आ जाएगा पांच बटे चार, सोलह बटे बारह कितना आ जाएगा चार बटे तीन। ये कॉसेक थीटा की वैल्यू आ गई। साइन थीटा पूछा तो इसका उल्टा चार बटे पांच और तीन बटे चार, ये वाला ऑप्शन करेक्ट है, सी ऑप्शन। बोलिए जी। आगे चलेंगे स्टूडेंट अगले सवाल की तरफ। सवाल आपके सामने आएगा जी पैंतीस नंबर, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, जवाब दीजिएगा क्या उत्तर होगा। <laughs> सुमन विश्वास कह रहे हैं सर जी जिंदगी झंड हो गया। सुमन विश्वास अभी तो जिंदगी शुरू ही नहीं हुई है, अभी इसे कैसे झंड कर ले रहे हो? सर मैं उन्नीस साल का हो गया, बीस साल तक इंस्पेक्टर बन जाऊंगा क्या? जिस दिन ये सवाल करना छोड़ दोगे उस दिन आपके बनने का प्रोसेस शुरू होगा। इंस्पेक्टर लोग ऐसे फर्जी सवाल नहीं करते।
<laughs> प्रणाम भाई। हर तरफ पढ़ाई का साया है, हर पेपर में जीरो आया है, हम तो यूं ही चले जाते हैं बिना मुंह धोए, और लोग कहते हैं साला रात भर पढ़ के आया है। सुधीर चौधरी कह रहे हैं। सुधीर चौधरी आपकी शकल वैसी होगी थोड़ी सी, मुंह पे पानी मार लिया करो, लोग नहीं कहेंगे। <laughs> मुंह धोने में समय लगता ही कितना है। सवाल है यदि साइन बटे one plus cos plus one plus cos बटे साइन बराबर चार बटे रूट तीन है, थीटा जीरो से नब्बे, तो आपसे पूछा ये ये सेक प्लस टेन का इनवर्स, सेक प्लस टेन की पावर माइनस एक, और सेक प्लस टेन का इनवर्स क्या होता है, सेक माइनस टेन। अभी समझाया कि सेक प्लस टेन और सेक माइनस टेन एक दूसरे के उल्टे होते हैं, ये आपसे पूछा है। बीच में माइनस है, मतलब ये उत्तर नहीं आ सकता, ये वाले बोलो हाँ। अब उत्तर या तो ये है या ये, ये तो हो ही नहीं सकता, ये तो पॉसिबल ही नहीं, क्योंकि रूट दो तो आता ही नहीं टेन में, ये उत्तर होगा। और साठ पे सेट होगा, सेक सिक्सटी दो और टेन सिक्सटी रूट थ्री। एक सेकंड में बिना सॉल्व करे आप ये सवाल बना सकते हैं। इस चीज पे ध्यान दिया करो कि पूछा क्या है। अगर आप इससे यहां से थीटा निकालना भी चाहे तो निकाल सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। अब ये साइन बटे वन प्लस कॉस है, यहां वन प्लस कॉस बटे साइन है, बटे साइन है, तो बटे साइन अगर बन जाए तो आसानी रहेगी कि नहीं। आप जानते हैं कि साइन बटे वन प्लस कॉस को क्या लिख सकते हैं, sine into sine sine square theta, और वन प्लस कॉस ऊपर चला जाएगा, ये one one plus cos into one minus cos, यही होता है। तो यानी कि स्टूडेंट ये साइन बटे वन प्लस कॉस की जगह लिखा जा सकता है वन माइनस कॉस थीटा बटे साइन थीटा। तो एलसीएम लेने की तुलना में ये आसान होगा कि कॉस कॉस तो कट गया, ऊपर ये आ गया दो बटे साइन थीटा, तो दो बटे साइन थीटा बराबर चार बटे रूट तीन। तो ऐसे साइन थीटा आ गया रूट थ्री बाई टू, तो थीटा सिक्सटी डिग्री। तो सॉल्व करना भी कोई टिपिकल काम नहीं है, आसान काम है जी। आगे बनाएंगे अगला सवाल। सवाल होगा जी आपके सामने यहां पर थर्टी सिक्स नंबर जी, करो जल्दी से। थीटा का मान ज्ञात करें यदि sec square theta plus one minus root three tan theta minus one plus root three बराबर जीरो, थीटा एक्यूट एंगल है। कभी कभी पेपर में ऐसी इक्वेशन आती है जिसका कोई सिर पैर नहीं है, जिसका सॉल्व करने से कोई लेना देना नहीं है, थीटा का मान पूछ लिया, तो आपको ऐसे सवालों को हमेशा ऑप्शन से बनाना है। जो ऑप्शन थीटा का सेटिस्फाई कर जाएगा वो आंसर होगा। अब यहां रूट थ्री आ रहा है मेरे दोस्तों, चेक करने की कोशिश क्या करो, रूट थ्री पे मेरी कोशिश ये रहेगी कि मैं साठ और तीस पे चेक करके देखूंगा, साठ डिग्री पे और तीस डिग्री पे, ठीक। पंद्रह तो मैं छूऊंगा ही नहीं। अगर मैं पहला ऑप्शन साठ डिग्री मानता हूं तो सेक साठ है दो, दो का स्क्वायर चार, टेन साठ है रूट थ्री, रूट थ्री एकम रूट थ्री और minus root three root three three हो जाएगा, और ये माइनस का वन और ये माइनस का रूट थ्री, क्या ये जीरो हो रहा है? ये कैंसिल आउट है भाई।
जीरो नहीं हो रहा मतलब ये नहीं है। सेक साठ दो, दो का स्क्वायर चार आएगा मेरे दोस्तों, ठीक है भाई। तो चार माइनस चार जीरो, सेटिस्फाई कर रहा है, तो यही वाला ऑप्शन करेक्ट है, कर रहा है ना। तो ऐसे सवालों को आप हमेशा ऑप्शन से बनाओ, इक्वेशन को सॉल्व करने का यहां कोई मतलब नहीं है, ठीक है ना। एक ही क्वेश्चन लिया है मैंने इस टाइप का, आपको प्रीवियस ईयर में और भी बहुत सारे मिल जाएंगे, मैं शीट में डलवा दूंगा। ये बताओ जल्दी से, ठीक है ना, शीट में आपको दूंगा, वो सॉल्यूशन के साथ होगी जी। सवाल है सेक माइनस कॉस बराबर चौदह है और चौदह सेक थीटा बराबर एक्स, तो एक्स का मान ज्ञात करिए। सिलेक्शन पोस्ट दस का पूछा हुआ सवाल है। अभी कह रहे हैं सर पहले पूरा कंसेप्ट समझा दीजिए, कुछ भी समझ नहीं आ रहा। कंसेप्ट तो मैंने बता दिया, जो भी कंसेप्ट लग रहे हैं वो मैंने बता दिया, बस स्पीड आपको फास्ट करनी है। इश्क में हम तुम्हें क्या बताएं किस कदर छोट खाए हुए हैं, मारा था बाप ने कल उसके, आज उसके भाई आए हैं। द फेलेस्टिस रीडर तुम्हारे साथ यही होना चाहिए। परसों उसके पड़ोसी भी आएंगे, फिर उसके भूले पिछड़े आशिक भी आएंगे, और पल्ले दिन एक्स भी आएंगे, और उसके अगले दिन मैं भी आऊंगा मारने के लिए। ये करो जल्दी से, एक्स निकालना है दोस्तों। एक्स की कीमत क्या है, दो रुपया। इधर देखिए, सेक का मतलब होता है एक बटे कॉस, तो जैसे आप एलसीएम लोगे तो नीचे तो कॉस थीटा हो जाएगा, ऊपर one minus cos square theta sine square theta हो जाएगा बराबर चौदह। चौदह ये दिया है, और चौदह की जगह क्या लिख सकता हूं, चौदह की जगह मैं लिख सकता हूं एक्स बटे सेक, है ना, एक्स बटे सेक यानी कि एक्स कॉस थीटा। तो चौदह का मतलब अगर मैं यहां से निकालूं तो एक्स कॉस थीटा है, तो ये कॉस थीटा तो इधर आएगा, तो एक्स आ गया साइन स्क्वायर थीटा बटे कॉस स्क्वायर थीटा यानी कि टेन स्क्वायर थीटा। तो एक्स का जो मान है वो टेन स्क्वायर थीटा है मेरे प्यारे भाई। ए आंसर है इस सवाल। कोई तकलीफ? <laughs> अगला सवाल आसान है, प्री में ऐसे ही सवाल आएंगे, खुश रहो आप, ज्यादा टेंशन ना लो। आह मजेदार चीजें शुरू हो रही हैं अब, आनंद आएगा, अति आनंद। अगर किसी बच्चे ने इतना भी कर लिया ना बेवजह की हवाबाजी सवाल के, कल्याण है उसका, चिंता ना करो। <laughs> सवाल है sine x minus three cos x बराबर रूट थ्री कॉस एक्स, तो आपसे पूछा है कोट एक्स का मान क्या होगा। करो जी। आप अच्छी तरीके से जानते हैं कि कॉस एक्स वाले मटेरियल को एक तरफ ले जाओ, उधर ले जाते हैं, तो साइन एक्स बराबर हो जाएगा मेरे प्यारे भाई थ्री उधर जाएगा, थ्री प्लस रूट थ्री है भाई, और एक कॉस एक्स आपको चाहिए मेरे दोस्तों कॉट, कॉट का मतलब कॉस बटे साइन, ये इधर आएगा ये इधर, तो कॉस बटे साइन मतलब कॉट एक्स बराबर कितना आएगा दोस्तों one upon three plus root three. तो ये तो कोई ऑप्शन है क्या? नहीं। तो रेशनलाइजेशन करके लिखना ये आ जाएगा, थ्री माइनस रूट थ्री से गुणा करेंगे ना ऊपर नीचे, तो थ्री माइनस रूट थ्री नीचे नौ माइनस तीन छह, थ्री माइनस रूट तीन बटे छह।
बोलिए आसान बात है कि नहीं? चलिए अब यहां से मजेदार सवाल होंगे, उनतालीस नंबर, मजा आएगा, कर दो जल्दी से। यस बनाओ जल्दी से इस सवाल को जी। <laughs> हमारी टीम कह रही है मोटिवेशन भी देते रहा करो। <laughs> मेरी हंसी किसी मोटिवेशन से कम है क्या? देखो कैसी विकराल <laughs> हंसी है। जिसके पास नौकरी ना हो, अभी छोटे से कमरे में रहता हो, घर वाले जो हैं उम्मीद लगाए बैठे हो, उसको मोटिवेशन की क्या जरूरत है? मोटिवेशन तो उसके अंदर से आएगा। आग होनी चाहिए, जोश होना चाहिए। हैं? पब्लिश हो गई है? ओके चलो ये बताओ, sine A plus cos A बराबर एक्स, तो आपसे पूछा है इसका मान ज्ञात करिए। सीडीएस का पूछा हुआ सवाल है, आप अपनी मर्जी से कुछ भी रख सकते हैं जो आपको पसंद आए। क्या रखने बताओ स्टूडेंट, जवाब दो। देखिए हर जगह पावर अलग अलग है, तो मेरा दिमाग चल रहा तेज, तो मैं यहाँ पे मेरे दोस्तों ज्यादा मैं तो डिटेल में जाऊंगा नहीं, हालांकि जा भी सकता हूं बट इतना समय है नहीं। वैल्यू पुटिंग से कर लेते क्योंकि ऑप्शन बहुत ईजी है। अगर मैं यहाँ पे एक्स को 45 डिग्री पुट कर लूं, एक्स को नहीं ए को, एंगल को 45 डिग्री पुट कर लूं, तो एक्स कितना आ जाएगा? साइन 45 one by root two plus cos 45 one by root two, यानी कि एक्स रूट टू आ जाएगा। ये इधर रख लेते हैं, रूट टू का स्क्वायर दो, दो माइनस एक एक, एक का स्क्वायर एक, चार माइनस तीन एक बटे चार, तो ये एक बटे चार बन गया भाई। एक्स की जगह अगर मैं रूट टू रखूंगा तो कितना हो जाएगा मेरे दोस्तों, एक बटे चार। तो आंसर वही है जो ऑप्शन एक बटे चार बनेगा। अगर 45 डिग्री है ए, तो साइन 45 होता है one by root two, one by root two की पावर, ये ऑप्शन तो होगा नहीं, वन बाई रूट टू की पावर सिक्स करेंगे तो कितना आएगा दोस्तों, एक बटे आठ, एक बटे आठ प्लस एक बटे आठ, ये ऑप्शन एक बटे चार बनेगा, ये करेक्ट है पहला ऑप्शन। भाई अगर मैं ए को 45 रखूंगा तो साइन 45 one by root two, one by root two की पावर सिक्स कितना होता है, दो का क्यूब एक बटे आठ प्लस एक बटे आठ, ये ऑप्शन एक बटे चार बनेगा, तो पहला ऑप्शन यहां पर करेक्ट बनता है, डी वाला नहीं है। ठीक, आसान सवाल था ये, मजेदार प्रश्न था। आगे चलेंगे, सवाल नंबर आपके सामने आएगा 40 स्टूडेंट, जवाब दीजिएगा। अब यहां पे जो भी मैंने आपको बेसिक रिजल्ट बताए, बेसिक आइडेंटिटी, उस पे बेस्ड क्वेश्चंस होंगे जी, करो जल्दी से।
वन बटे cos minus sine plus one बटे cosec minus cot minus one upon sec plus tan की वैल्यू क्या होगी? देखिए trigonometry में वैल्यू पुटिंग बहुत अच्छी बात है, लगानी चाहिए, लेकिन अगर किसी सवाल में आपको डायरेक्ट फॉर्मूला दिख रहा है कि भाई मैं ये भी जानता हूँ, ये भी जानता हूँ, ये ऐसे हो जाएगा, ये वैसे, तो हाँ बेसिक से ही करो, कम से कम लिख के दिमाग में, आपको पूरा लिखने की जरूरत नहीं है। कमेंट इतने तेज आ रहे हैं, हम पढ़ ही नहीं पा रहे, क्या करें बताओ। वन बटे कॉस, वन बटे कॉस हर कोई जानता है सेक थीटा होता है, माइनस वन बटे साइन हर कोई जानता है कॉसेक थीटा होता है, इसमें कोई फारसी की आंख नहीं है। ये वन बटे कॉसेक माइनस कॉट, तो कॉसेक माइनस कॉट क्या होता है? कॉसेक प्लस कॉट होता है, आप बोलोगे जी सर। ये वन बटे है भाई, ये sec plus tan, sec plus tan क्या होता है? सेक माइनस टेन होता है। वन बटे सेक प्लस टेन का मतलब sec theta minus tan theta. तो आप यहां देखेंगे मेरे प्यारे भाई, ये सेक और ये सेक कैंसल आउट हो जाएगा, ये कॉसेक कॉसेक कट जाएगा, तो cot theta minus minus plus cot plus tan बचेगा। और कॉट प्लस टेन क्या होता है? कॉट प्लस टेन होता है sec theta into cosec theta, अभी समझाया है। Cot theta plus tan theta बराबर होता है sec theta into cosec theta. One single liner सवाल है, वर्बली आप इसको कर सकते हैं। अगला बताइएगा, सवाल नंबर आपके सामने होगा प्यारे बच्चे 41। करो जल्दी से, इस प्रश्न का क्या उत्तर है जी। What the simplified value of this, इसको सिंप्लीफाई करना है, लेकिन मुझे साफ साफ दिखाई दे रहा है ये साइन बटे वन प्लस कॉस क्या होगा? साइन बटे वन प्लस कॉस, ये वन प्लस कॉस बटे साइन, अगर दोनों जगह नीचे सेम बन जाए मटेरियल तो हो जाएगा कि नहीं? साइन बटे वन प्लस कॉस को मैं लिख सकता हूं वन माइनस कॉस बटे साइन थीटा, अभी तो समझाया था। साइन बटे साइन बटे वन प्लस कॉस को आप क्या लिख सकते हो? वन माइनस कॉस बटे साइन थीटा। तो साइन थीटा तो आएगा, कॉस कॉस कट जाएगा, तो ये दो बटे साइन आ गया। और वन बटे tan plus cot, tan plus cot का मतलब क्या होता है? टेन प्लस कॉट का मतलब है वन बटे साइन इंटू कॉस, वन बटे साइन इंटू कॉस ऊपर पहुंचेगा साइन कॉस कैंसल आउट, तो दो कॉस थीटा। किसी भी वैल्यू पुटिंग से ज्यादा आसान है इस तरीके से सवाल को सॉल्व करना, आपको रिजल्ट याद होने चाहिए। ठीक, कोई तकलीफ? आगे चलूंगा अगले सवाल की तरफ। सवाल नंबर आपके सामने आएगा यहां पर 42। ये बताइएगा प्यारे बच्चे इस सवाल का क्या आंसर है, फटाफट करिएगा, हाहाकार मचा देंगे। बनाओ।
जी, ये बताइएगा sine minus cos upon into one plus tan plus cot upon one plus sine into cos. आप इस सवाल को वैल्यू पुटिंग से बना सकते हैं, हर एक को वैल्यू पुटिंग से बना सकते हैं, लेकिन आपको यहां पे साफ साफ दिखाई दे रहा है करना क्या है। देखिए जहां टेन प्लस कॉट दिखे वो आप तुरंत समझ जाएगा कि बिल्कुल फ्री का सवाल है कि टेन प्लस कॉट का मतलब ही क्या होता है, वन बटे sine theta into cos theta. Tan plus cot का क्या मतलब, वन बटे sine theta into cos theta. अब जैसे ही एलसीएम लूंगा, ऊपर sine theta into cos theta plus one, नीचे sine theta into cos theta plus one cancel out हो जाएगा, हो जाएगा। बचा क्या, साइन माइनस कॉस और नीचे साइन इंटू कॉस, यही बचे। आप बोलोगे जी सर, तो भाग करेंगे, साइन से साइन कटेगा, एक बटे कॉस सेक थीटा, कॉस से कॉस एक बटे साइन कॉसेक थीटा, तो सेक माइनस कॉसेक थीटा इस सवाल का उत्तर है ए ऑप्शन। कोई तरीका वैल्यू पुटिंग का इससे जल्दी आंसर आपको नहीं देगा जी। तो ये trigonometry की बेसिक आइडेंटिटी पे ही सवाल है मेरे दोस्तों। सवाल नंबर आपके सामने आएगा 43 नंबर, ये बताइएगा जल्दी से, बहुत प्यारे प्यारे क्वेश्चन है आपके सामने। बोला है sine minus cosec into cos minus sec upon tan square theta minus sine square theta बराबर आर क्यूब है, तो आर किसके बराबर है ये आपको निकालना है, करो जल्दी से। अब अभी अभी मैंने समझाया कि tan square theta minus sine square theta क्या होता है, ये तो अभी अभी हमने बताया कि सर ये होता है tan square theta into sine square theta, बोलो हाँ है भाई। और यहां देखो sine theta minus cosec theta cos minus sec, भाई कोसेक को क्या लिख सकते हो, ये जो कोसेक है, कोसेक का मतलब है एक बटे साइन, और ये जो सेक है, सेक का मतलब है एक बटे कॉस। ये आप दिमाग में कर सकते हो कि नहीं, ये दिमाग में लिखना है, वो तो मैं दरिया दिलू इसलिए लिख लिख के आपको बता रहा हूं। अब जैसे ही आप एलसीएम लोगे साइन थीटा, तो ऊपर sine square theta minus one minus cos square theta होगा इंटू, भाई यहां पे cos square theta minus one minus sine square theta होगा बटे कॉस थीटा, नीचे टेन स्क्वायर थीटा बटे साइन स्क्वायर थीटा। अब टेन का क्या मतलब है, टेन का मतलब है साइन स्क्वायर थीटा बटे कॉस स्क्वायर थीटा और इंटू साइन स्क्वायर थीटा। आप बोलोगे जी सर बिल्कुल सही, बात अच्छे से समझ में आ गई। ये हो गया ना भाई, माइनस माइनस तो प्लस ही हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा कॉस इंटू साइन, तो कॉस इंटू साइन भाई ये आपका कॉस स्क्वायर थीटा और नीचे साइन की पावर फोर थीटा।
ठीक, तो क्या बच गया मेरे दोस्तों, एक साइन कट जाएगा साइन क्यूब थीटा, तो ऊपर कॉस क्यूब थीटा नीचे sine cube theta, cos cube theta बटे sine cube theta cot cube theta आ जाएगा मेरे प्यारे। कॉस बटे साइन कितना होता है, कॉट, तो कॉस क्यूब थीटा बटे sine cube theta cot cube theta आ गया, यानी कि cot cube theta r cube के बराबर है, तो आर की वैल्यू कितनी है, कॉट थीटा। ये करेक्ट आंसर है, सी ऑप्शन। ठीक, कोई प्रॉब्लम है ना? मजेदार सवाल एकदम जबरदस्त। ठीक, चलिए अगला सवाल, सवाल आपके सामने है 44 नंबर। ये बनाएगा बच्चों इस वाले क्वेश्चन का क्या आंसर है। और ये वो सवाल है जो एक बार नहीं आए पेपर में, ये वो सवाल है जो पांच पांच छह छह बार आए हैं, कभी cgl में, कभी chsl में, कभी सी-, फर्क इतना सा होता है कि यहाँ पे सीधा दे ऊपर उल्टा करके लिख देगा, दो सवाल में मिक्स करके दे देगा। <laughs> पढ़ने लिखने पर तो ध्यान है नहीं तुम्हारा, <laughs> ध्यान सारा उधर ही है, ऐसा कैसे चलेगा भाई? हैं? ना ना पूरे करवाएंगे, कल तो 200 करवा। <laughs> One plus tan square theta plus one plus tan square theta का इनवर्स बराबर के है, तो आपसे पूछा है रूट के। आप जानते हैं कि one plus tan square theta क्या होता है, तो आपका जवाब होगा सर जी सेक स्क्वायर थीटा। ये क्या है, ये टेन स्क्वायर थीटा का inverse cot square theta, one plus cot square theta cosec square theta. Sec square theta plus cosec square theta क्या होता है, sec square theta plus cosec square theta अभी पढ़ाया था, sec square theta into cosec square theta होता है और बराबर के है। आपसे पूछा है रूट के, रूट के का मतलब सेक इंटू कोसेक आ गया, ए ऑप्शन आंसर है सवाल का। बोलो आंसर है कि नहीं? आंसर है। अगला सवाल लेंगे, सवाल आपके सामने आएगा दोस्तों यहां से 45 नंबर, ये बताइएगा जल्दी से क्या उत्तर है। द वैल्यू ऑफ, इसकी वैल्यू बताने, tan square phi plus cot square phi minus sec square phi into cosec square phi. ठीक, क्या मतलब है sec square phi cosec square phi का मतलब ये sec square phi plus cosec square phi है ना ये। अरे बेटा sec square phi plus cosec square phi लिख सकते हो आप, बोलोगे हाँ जी सर। तो tan square phi minus sec square phi minus one, cot square phi minus cosec square phi minus one, minus दो आ गया, ये आंसर है। बोलो वैल्यू पुटिंग से भी कर सकते हो, 45 डिग्री पुट करके, क्योंकि बहुत ही इजी सवाल है। और ऐसा नहीं है ये प्री पे ना, ये मेंस 2018 का एज इट इज पूछा हुआ सवाल है, 45 डिग्री पुट करके भी आ जाएगा। बोलिए अगला क्वेश्चन नेक्स्ट आपके सामने है दोस्तों सवाल नंबर 46। जी जवाब दीजिए इस क्वेश्चन का क्या आंसर है, बोलो बनाओ।
यदि थीटा जीरो से नब्बे के बीच में है तो आपसे पूछा इसकी वैल्यू क्या होगी। अब ये चीज ऊपर वाली और नीचे वाली क्या पड़ी हुई नहीं है, यहाँ कोई वैल्यू पुटिंग की आवश्यकता नहीं है, वो बकवास की चीज है भाई। आप जानते कि sec square theta plus cosec square theta बराबर है sec square theta into cosec square theta के। Tan square theta minus sine square theta बराबर है tan square theta into sine square theta के, ठीक है भाई। और अब ये सवाल समाप्त हो गया है, सवाल में कुछ है ही नहीं। बोलो कोई तकलीफ है क्या? क्योंकि टेन स्क्वायर थीटा को आप क्या लिख सकते हो, जो टेन स्क्वायर थीटा है आप इसको लिख सकते हो साइन स्क्वायर थीटा बटे कॉस स्क्वायर थीटा, क्योंकि ऑप्शन साइन कॉस की फॉर्म में है। बस सवाल समाप्त, ठीक है भाई। अब जैसे ये कॉस स्क्वायर थीटा ऊपर पहुंचेगा तो cos square theta into sec square theta one हो जाएगा। और ये क्या हो गया भाई, साइन की पावर चार थीटा है, ऊपर कोसेक स्क्वायर थीटा है, तो कितना हो गया, साइन की पावर चार थीटा नीचे है तो ऊपर तो कोसेक की पावर चार थीटा हो जाएगा ना, ऊपर कोसेक स्क्वायर थीटा ऑलरेडी है, तो कोसेक की पावर कितना हो जाएगा टोटल छह थीटा, तो कोसेक की पावर सिक्स थीटा का under root cosec cube theta आएगा। कर लेंगे, आसान है कि नहीं? ठीक, तो ऐसे सवालों को आप बेसिक आइडेंटिटी का यूज करके ही बनाए, वैल्यू पुटिंग के चक्कर में ना पड़े। ये बताओ जल्दी से क्या आंसर है इस सवाल का। <laughs> जी सवाल है the value of this sec theta into cosec theta upon two plus tan square theta plus cot square theta का मान। आप जानते कि ये क्या है, ये जो आपके सामने लिखी हुई कई बार आता है पेपर में, टेन प्लस कॉट का होल स्क्वायर है, ये tan theta plus cot theta का होल स्क्वायर है। और हम अच्छी तरीके से जानते हैं, मैं आपको बता चुका हूं कि tan theta plus cot theta बराबर है वन बटे sine theta into cos theta. इतना ज्यादा यूज होता है ना, ये आपकी आत्मा से भी ज्यादा यूज होता है ये। और ये sec theta into cosec theta, तो यानी कि sec square theta cosec square theta ही है मेरे प्यारे भाई, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो वन बटे सेक कोसेक मतलब sine into cos, C option answer है, ठीक है भाई। आगे चलेंगे अगले सवाल की तरफ। सवाल आपके सामने आएगा स्टूडेंट यहां से 48 नंबर। जी जवाब दीजिएगा, क्या उत्तर है, करो। ये जो क्वेश्चन है लेटेस्ट मेंस 2020 के पेपर का है बच्चों, जवाब दीजिएगा इस सवाल का क्या आंसर बनता है। One plus cos theta minus sine square theta upon sine theta into one plus cos theta into ये। अब देखिए ध्यान से समझने की कोशिश करेगा, Sec square theta plus cosec square theta का मतलब sec square theta into cosec square theta, ये हो जाएगा ना। Sec square theta plus cosec square theta का मतलब sec square theta into cosec square theta, नीचे tan plus cot, tan plus cot का मतलब सेक इंटू कॉसेक, तो सेक इंटू कॉसेक ऊपर है, सेक इंटू कॉसेक नीचे, तो कट गया, इसमें तो कोई दो राय ही नहीं है, तो बिल्कुल बेसिक सी बात है। नीचे अब क्या है मेरे दोस्तों, ये देखो one minus sine square theta है कॉस स्क्वायर थीटा, फॉर्मूला बनाओ बस, one minus sine square theta cos square theta, और कॉस थीटा है तो कॉस थीटा कॉमन आ जाएगा, ब्रैकेट में बचेगा वन प्लस कॉस, नीचे साइन थीटा है ब्रैकेट में वन प्लस कॉस, ये भी कैंसिल आउट हो गया, तो क्या बचा कॉस बटे साइन, यानी कि कॉट थीटा आंसर है, डी ऑप्शन करेक्ट है जी। जवाब दीजिए, आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, मस्त टकाटक चल रहा है। सवाल नंबर उनचास, ये बताइएगा जी इस क्वेश्चन का क्या आंसर बनेगा। कॉस की power six theta plus sine की power six theta minus one into tan square theta plus cot square theta plus दो प्लस तीन का मान बताइए। आप इसको वैल्यू पुटिंग से भी बना सकते हैं, बहुत अच्छी बात है। थीटा को 45 डिग्री पुट कर लीजिए, जीरो नब्बे पे तो प्रॉब्लम होगी, लेकिन हमारे पास उतना समय नहीं है। आपको दिख रहा है ना, सीधे सीधे फॉर्मूले दिखे तो लगा दो। कॉस की power six theta plus sine की पावर सिक्स थीटा क्या होता है, one minus three sine square theta cos square theta, ये होता है। ये वन से वन कट जाएगा, कट जाएगा ना, minus three sine square theta cos square theta. ये क्या है, tan square theta plus cot square theta plus दो, tan theta plus cot theta का होल स्क्वायर, यानी कि वन बटे sine square theta into cos square theta, ये कैंसिल आउट, तो कितना बचा माइनस तीन, माइनस तीन प्लस तीन जीरो, जीरो इसका आंसर है ए ऑप्शन। आया ना। चलिए दोस्त अगला सवाल, अगला सवाल आपके सामने लेंगे। सवाल है जी फिफ्टी नंबर, फिफ्टी नंबर में ऐसा एक क्वेश्चन करवा चुका हूं, आप खुद से ट्राई करिएगा। फिफ्टी वन ये बनाइएगा जल्दी से। यदि sine theta plus cos theta root seven by two है तो आपसे पूछा है इसका मान कितना होगा, जवाब दो भाई।
आया? देखो sine theta plus cos theta root seven by two है, आपको ये निकालना है। देखिए आप जानते नहीं क्या कि साइन की power six theta plus cos की पावर सिक्स थीटा कितना होता है, one minus three sine square theta cos square theta होता है, और ये प्लस सिक्स भी आ रहा है, तो यानी कि ये हो जाएगा one plus three sine square theta into cos square theta. ऐसा तो है नहीं कि मैं साइन कॉस सबकी वैल्यू निकाल के यहां पे रखूं, ऐसे तो आपको कई दिन लगेंगे इसको सॉल्व करने में। यानी कि मेरी जिंदगी का मकसद है कैसे ही साइन इंटू कॉस मुझे पता लग जाए। साइन इंटू कॉस कैसे आएगा बताओ? आपको दिया sine theta plus cos theta root seven by two. भाई जब इसका आप स्क्वायर करोगे, जब आप इसका स्क्वायर करोगे क्या आएगा, साइन ए प्लस बी का square A square plus B square plus two A B sine square theta plus cos square theta, तो वन आ जाएगा। One plus two sine theta cos theta बराबर सात बटे चार, ये आएगा। तो यहां से sine theta into cos theta कितना आ जाएगा भाई, सात बटे चार माइनस वन तीन बटे चार, तीन बटे चार का आधा करेंगे तीन बटे आठ, तो sine theta into cos theta तीन बटे आठ आ गया इसका स्क्वायर करके, वो आप यहां पर रख दीजिए। तो one plus three sine into cos three by eight का स्क्वायर नौ बटे चौसठ, ये हो जाएगा। तो चौसठ प्लस सत्ताईस इक्यानवे, तो ninety one by sixty four इस क्वेश्चन का आंसर है। बहुत ही बेहतरीन सवाल था, डी ऑप्शन यहां पर करेक्ट है। ठीक, चलिए एक और सवाल करेंगे। सवाल नंबर है आपके पास 52, लास्ट क्वेश्चन है जी, जवाब देंगे क्या उत्तर है इस प्रश्न का। हम्म, ठीक है भाई, चलो आज का ये लास्ट क्वेश्चन है, कल और लंबी क्लास होगी क्योंकि कल की क्लास में हमें कम से कम 100 से ज्यादा क्वेश्चन करने हैं। ठीक है भाई, और trigonometry खत्म करनी है। चलेगा, ये आज बेसिक शीट्स मैंने आपको करवाई हैं, कल फॉर्मूले वाले जो होते हैं ना A plus B compound angle फॉर्मूले पे, वो भी कल ही करवाऊंगा। ठीक, तो कल की क्लास भी जरूर अटेंड करें सभी लोग। 100 क्वेश्चंस की पीडीएफ मैं अपलोड करूंगा, लाइव इसी टाइम होगा मॉर्निंग में 10 बजे, डेली लाइव होगा अब, ठीक, और लाइव ही पढ़ो क्योंकि उसमें फिर आप जो है डाउट वगैरह भी पूछ सकते हो और ज्यादा आप कनेक्ट कर पाते हैं, एनर्जी ज्यादा बढ़िया होती है जी। सवाल है यदि साइन टू थीटा बराबर दो बटे पांच तो आपसे पूछा है इसकी वैल्यू कितनी होगी। ओके, अब साइन टू थीटा आपको दिया है, ये आपसे पूछा है, हर एक की वैल्यू नहीं निकाल के रखनी है। यहां पे थोड़ा देखो क्या जुगाड़ है। अब साइन की power six theta plus cos की पावर सिक्स थीटा मैं जानता हूं कि one minus three sine square theta cos square theta है। बोलो, अब मैं ये भी जानता हूं कि साइन की power four theta plus cos की पावर फोर थीटा, ये one minus two sine square theta cos square theta है। तो कितना आ गया भाई, ये आ गया दो माइनस पांच, तीन और दो पांच, दो माइनस पांच sine square theta cos square theta आ गया, ठीक। बोलो, यानी कि क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए साइन इंटू कॉस चाहिए केवल। आपको ये दे रखा है साइन टू थीटा दो बटे पांच है, साइन टू थीटा का मतलब है दो साइन थीटा कॉस थीटा दो बटे पांच है, तो यहां से साइन थीटा कॉस थीटा आ जाएगा एक बटे पांच, वो हम यहां पर रख देते हैं। एक बटे पांच रखेंगे मेरे दोस्तों तो एक बटे पच्चीस, एक बटे पच्चीस हो जाएगा ना, पांच से पच्चीस काटेंगे एक बटे पांच, ठीक है, यानी कि मेरे दोस्तों कितना आ जाएगा nine by five, nine by five इस क्वेश्चन का आंसर है। ऑप्शन डेसिमल में है तो वन पॉइंट एट आएगा मेरे दोस्तों। One point eight is the correct answer for this question. बहुत ही बेसिक एक साधारण सा सवाल था, समझ में आ गया, ठीक। आप पीडीएफ में Telegram Channel पे डलवा दूंगा, वहां से आप देख सकते हैं। तो आज इतना ही छोड़ेंगे, ठीक है भाई। और अभी हमारी टीम बता रही कि संदीप सर के चैनल पे जो हमारा सेशन हुआ था वो उन्होंने पब्लिश कर दिया है, तो आप संदीप माहेश्वरी सर के चैनल पे जाके वो वीडियो देख सकते हैं। अभी आई है क्या वीडियो जस्ट? हाँ, अभी वीडियो पब्लिश हुई है, देख सकते हैं दोस्त, ठीक। चलो आज इतना ही छोड़ते हैं। मेहनत करो मेरे प्यारे भाई, सिलेक्शन लो इस बार, क्योंकि ये मौका बार बार नहीं मिलने वाला। चुनाव पांच साल में एक बार आते हैं और शादी तो जिंदगी में एक ही बार होती है, ठीक। तो नौकरी लेने का आपका एक गोल्डन चांस है, इसको भुना लीजिए बढ़िया से, ठीक। सेल्फ प्रैक्टिस पे ज्यादा जोर दे, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। केवल गणित गणित ना पढ़ें, अंग्रेजी, रीजनिंग, जीके हर एक की इक्वल इंपॉर्टेंस है, सभी चैप्टर पे ध्यान दे। जो चैप्टर आपका कमजोर है आप उससे भागते हो, डरते हो, कमजोर वाली चीज पे ज्यादा मेहनत करो। इग्नोर किसी को नहीं करना है कि गणित ज्यादा इंटरेस्टिंग है तो दिन भर गणित ही पढ़ना, उससे कुछ नहीं होता, आपको मास्टर थोड़ा ना बनना है मेरी तरह। चलिए बाय।